हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं सुरेंद्र मोहन पाठक की संपूर्ण कथा साहित्य से एक और कहानी, जिसका नाम है ASLI APRADHI. विनोद बाली ने घर में कदम रखा। घर एक आलीशान विशाल बंगला था, जो कि उसकी बीवी कीर्ति के दादा ने बनवाया था। कीर्ति अपने पिता की इकलौती औलाद थी और पुश्तैनी चल अचल संपत्ति की इकलौती वारिस थी। ज़िंदगी में सब कुछ ठीक ठाक था, सिवाय उसकी एक बदकिस्मती के कि टांगों से लाचार थी, व्हील चेयर की मोहताज थे। विनोद वाली वकीलों की फर्म माथुर बंसल बाली एसोसिएट्स में पार्टनर था। फर्म के दोनों ही partner T R Mathur, Ashok Bansal उससे सीनियर थे। कीर्ति ने बड़े उत्साह से उसका स्वागत किया, जिससे खुश होने की जगह वो मनी मन चिंतित हो उठा। उसकी बीवी ऐसा उत्साह तभी दिखाती थी जबकि उसका कोई खास पोशीदा राज जान गई होती थी। क्या उसे उसकी हालिया हरकत की भी खबर लग गई थी? नहीं हो सकता था। उसके दिल ने अकल ने गवाही थी। बंसल जान गया और उसने बात आगे बढ़ा दी हो। नो चांस। उसने मनी मन चैन की सांस ली। उसके दो बच्चे रजत और छवि बड़े प्यार से उससे मिले। बाहर बारिश हो रही है, बीवी ने पूछा। हाँ विनोद बोला। ज़ोर की, तूफ़ान वाला हाल है। तभी ऊपर से नीचे तक तारो। बरसाती, मैं सेफ़ हूँ। उसने बरसाती उतार कर एक और डाली। खाना तैयार है, कीर्ति बोली। अभी मन नहीं है खाने का, बाद में देखूँगा। वो अपने बेडरूम की ओर बढ़ा। माथुर साहब का फ़ोन आया था, शिकायत कर रहे थे, मोबाइल नहीं सुनते। मुझे नहीं खबर लगी उनकी कॉल की। देखो, विनोद ने मोबाइल निकालकर चेक किया। फर्म के सीनियर पार्टनर तिलक राज माथुर की कॉल उस पर दर्ज थी। ठीक, वो बोला, तूफ़ान की वजह से घंटी ना सुनाई थी। कॉल बैक करो, अब क्या फ़ायदा? अब तो वो अपनी मुंबई की फ़्लाइट पर होंगे। तभी कॉल बेल बजी। मेड ने जाकर दरवाज़ा खोला और घोषणा की, माथुर साहब आए हैं। तुम बच्चों को लेकर अपने बेडरूम में जाओ, विनोद बोला, मैं देखता हूँ। ड्राइंग रूम में उसने अपने सीनियर पार्टनर तिलक राज माथुर को रिसीव किए। गए नहीं आप? विनोद ने नकली हैरानी जताई। एयरपोर्ट पर ही जा रहा था माथुर बोला, वसंत कुंज रास्ते में था, सोचा मिलता चलूँ। टी आर माथुर जोरबाग में रहता था। कोई खास बात? है तो खास ही। क्षण खामोशी रही। मेरा तो ख्याल था, फिर खामा का विनोद बोला, शालिनी साथ जा रही थी। काहे को? बिज़नेस ट्रिप पर उसका क्या काम? आपके लिए बिज़नेस, उसके लिए तफरी? नहीं, वही इच्छुक नहीं थी जाने की। ओ, ड्रिंक लेंगे? नहीं। कॉफ़ी? नो, मैं खास बात पर आऊँगा। माथुर का उस घड़ी का मिजाज ही विनोद के चिंता में डालने के लिए काफ़ी था। क्या है खास बात? किसके बारे में है? तुम्हारे बारे में। मेरे बारे में? मेरे बारे में क्या? You are a thief. Vinod का मुँह खुले का खुला रह गया। तुमने कबन किया है।
ओ, विनोद ने गहरी सांस ली तो खबर लग गई। कोई छुपने वाली बात थी। अब ना लगती तो ठहर के लगती। विनोद खामोश रहा। मैं बंसल की बातों में आ गया। कीर्ति के मुलाजे में आ गया जो मैंने तुम्हें बतौर पार्टनर कबूल किया। जज्बात को बिज़नेस सेंस पर हावी होने दिया। पहले तो आपको कभी कोई शिकायत ना हुई। सारी कसर अब एक ही बार में निकाल दी ना। मुझे भी कहने देंगे? क्या गबन से इनकार करके दिखा सकोगे? विनोद ने ज़ोर से थूक निकली, बेचैनी से पहलू बदला। देशमुख ट्रस्ट फंड से बीस लाख रुपए सरकार लिए। क्यों किया? क्या किया? रेस खेली, पत्ते पीटे, स्टॉक एक्सचेंज में कोई या औरत का मामला है? धीरे बोलिए, मेरे को तो औरत का ही मामला जान पड़ता है, तुम्हारी बीवी अपाहिज है। सर प्लीज़, वो सुन लेगी। हम्म बंसल को मालूम है? अभी नहीं, अब वजह बोलो। उनमें से कोई नहीं जो आपने बयान की। तो छोटा भाई हरीश प्रॉब्लम बना, कोई बड़ा पंगा लिया अंडरवर्ल्ड के दादाओं से, बड़ा पंगा लिया। उनकी रकम चुकता ना होती तो लाश जमुना में तैरती मिलती। लिहाजा उसको पंगे से बचाने के लिए खुद पंगा लिया, गबन किया। अब क्या कहूँ, तुम्हारी बीवी दौलतमंद है, उससे मांगते? बीवी के सामने हाथ फैलाना मेरी गैरत को गवारा ना हुआ। कीर्ति बीस लाख क्या दो करोड़ दे सकती है, लेकिन नहीं, बीवी से नहीं। किसी वाकिफ से मांगे होते? ऐसे समर्थ वाकिफ दो ही है मेरे, एक आप और दूसरा बंसल। आपसे तो ज़िक्र तक की मजाल नहीं हुई मेरी, और बंसल तब लंदन में था। अब क्या करोगी? मेरे को वक्त दीजिए, छह महीने के अंदर मैं वो रकम लौटा दूँगा। कैसे? जादू के जोड़ से? कैसे भी, छह महीने में मैं यकीनी तौर पर वो रकम लौटा दूँगा। और वादा करता हूँ कि ज़िंदगी में दोबारा कभी ऐसी हरकत नहीं करूँगा। बस सिर्फ़ छह महीने। तीन दिन। जी, आज शुक्र है। सोमवार शाम तक का टाइम है तुम्हारे पास। गबन की रकम वापस जमा कराने का। उसके बाद गिरफ्तारी, सज़ा, बाकी ज़िंदगी का खाना खराब। पैसा लौटा दोगे तो फर्म की इज़्ज़त की खातिर मैं तुम्हारी करतूत को बुला दूँगा। लेकिन अब फर्म में तुम बने नहीं रह सकते। You are out from Mathur Bansal Bali associates age as of this minute God सोमवार, बाली, सोमवार। ये कोई लिहाज हुआ? आज ही क्यों नहीं? अभी क्यों नहीं? गैरत को गारत करो, बीवी से मांगो, इसी में तुम्हारी गति है। हरगिज नहीं। बंसल को ट्राई करो, वैसे मूर्ख ही होगा अगर तुम्हें इतनी बड़ी रकम देगा। मुझे दोनों ही बातें नाकबूल है। ये मेरे सलीब है, मैं ही ढूंढूँगा, मुझे सिर्फ़ वक्त चाहिए। है ना? बहत्तर घंटे हैं तुम्हारे पास? काफ़ी नहीं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं मिल सकता है। माथुर साहब प्लीज़ क्या प्लीज़ एक ही करतूत नहीं तुम्हारी। और क्या किया मैंने? समझो, अकलमंद को इशारा है, समझो। आप पहेलियाँ बुझा रहे हैं। तो सुनो, मुझे तुम्हारी सेक्स लाइफ से कोई मतलब नहीं, लेकिन उसमें तुम मुझे लपेटने की कोशिश करो, ये मुझे हरगिज़ गवारा नहीं, समझे? नहीं, सब समझ रहे हो, फिर भी साफ़ सुनना चाहते हो तो सुनो, दूर रहो मेरी बीवी से, वरना वरना क्या?
वरना बहुत बुरी होगी तुम्हारे साथ। गबन की सजा से कहीं ज़्यादा बुरी। आप मेरे पे बेजा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मैंने कभी शालिनी पर या किसी भी गैर औरत पर निगाहें मैली नहीं की। एक पत्नी व्रत मेरा धर्म है। मेरी ज़िंदगी में कीर्ति के अलावा कोई नहीं। बाली, मैं अंधा नहीं हूँ। मेरे से छुपा नहीं है। मेरी बीवी तुम्हें कैसी निगाह से देखती है? शर्म कीजिए। अरे शर्म तुम करो। दूसरे के घर पर हाथ लगाते हो। मैं फिर कहता हूँ, ये बेजा इल्ज़ाम है। मैं फिर भी कहता हूँ, मैं कथा नहीं हूँ। माथुर साहब अपना मुँह बंद कीजिए, वरना क्या वरना? वरना मुझे करना पड़ेगा। तुम तुम मुझ पर हाथ उठाओगे, आप मजबूर करेंगे तो। जब ऐसा करोगे तब मैं क्या कर रहा हूँ मेरे भी हाथ टूटे हुए नहीं है। मिस्टर माथुर, क्या है? Please get out get out of my house. अच्छी बात है, लेकिन सोमवार, याद रखना। वो वहाँ से रुखसत हुआ। पीछे बाली ने कांपते हाथों से एक सिगरेट सुलगाया। तभी व्हील चेयर ठेलती कीर्ति वहाँ पहुँची। क्या हो रहा था? वो सशंक भाव से बोली, कुछ नहीं। कुछ तो हो रहा था, मुझे झगड़े की आवाज़ें आ रही थी। अरे नहीं, मैंने माथुर साहब को जाते देखा था। लग रहा था जैसे चलना रहा हो, ज़मीन रौंद रहा किस बात पर झगड़ा था? किसी बात पर नहीं। ठीक है, नहीं तो नहीं तो खाना खाओ, मुझे भूख नहीं नहीं खाऊँगा। तो बेडरूम में चलो, सोने की तैयारी करो। नहीं, मेरा भेजा तप रहा है, मुझे पहले ठंडा करने दो। कैसे होगा ठंडा? वॉक से, मैं वॉक पर जा रहा हूँ। पागल हुए हो इस मौसम में? बरसाती टोपी में मौसम कुछ नहीं कहता। जाता हूँ, जल्दी लौटूँगा। तुम सो रहो, तुम सो जाओ जाकर। अगली सुबह विनोद बाली जोरबाग पहुँचा। पिछली रात का मौसम पिछली रात के साथ गुजर गया था और तब धूप निकली हुई थी। उसने तिलक राज माथुर के अपार्टमेंट की कॉल बेल बजाई। बंगाली मेड चारू ने दरवाज़ा खोला और फिर उसे शालिनी माथुर के पास उसके सुसज्जित बेडरूम में पहुँचाया। अशोक बंसल वहाँ पहले से मौजूद था। वो फ्रेंच विंडोज़ के पास खड़ा बाहर टेरेस गार्डन को निहार रहा था। हेलो हेलो हुई? सॉरी, देर से पहुँचा। विनोद बोला, ट्रैफ़िक में फंस गया। रोज की बात है, बंसल बोला। विनोद ने एक सतर्क निगाह एक इजी चेयर में ढेर शालिनी पर डाली। वो बंगाली थी। शादी से पहले का उसका नाम शालिनी मुखर्जी था। वो उस वक्त एक बंगाली स्टाइल की चौड़े लाल बॉर्डर वाली साड़ी पहनी थी। उसके कानों में हीरे के टॉप्स थे और गले में मानक और पन्ना जड़े असाधारण रूप से बड़े लॉकेट वाला जो हार वो पहनी थी, उसके बारे में कहते थे कि वो अठारहवीं सदी के किसी नवाब की बेगम का था। खुद शालिनी के पूर्वज नवाबों के वज़ीर और खजांची रह चुके थे। वो गायब है, वो गमगीन लहजे से बोले। गायब? विनोद बोला, मुंबई ना पहुँचे? वहाँ का क्लाइंट कहता नहीं बना, कहता नहीं पहुँचे। जवाब बंसल ने दिया। क्लाइंट ने सुबह सवेरे ऑफ़िस कॉल की, लेकिन तब तो ऑफ़िस खुला नहीं था। तब उसने शालिनी को फ़ोन लगाया, माथुर साहब वहाँ पहुँचे ही नहीं। कमाल है, रात को एयरपोर्ट जाते थोड़ी देर के लिए मेरे घर रुके थे। कोई साढ़े नौ का टाइम था तब। साहब बोले थे कि सीधे एयरपोर्ट जा रहे थे। प्लेन पर उनके सवार होने का रिकॉर्ड नहीं है। उन्होंने बोर्डिंग पास हासिल नहीं किया था, चेक इन नहीं किया था। कमाल है।
खराब मौसम की वजह से कल रात नौ बजे से तीन बजे तक की सारी फ़्लाइट रीशेड्यूल कर दी गई थी। मालूम पड़ा है कि माथुर साहब एयरपोर्ट तो पहुँचे थे और उन्हें खबर थी कि उनकी फ़्लाइट बहुत लेट थी, लेकिन आखिर जब फ़्लाइट का टाइम हुआ तो वो कहीं ढूंढे ना मिले। तुम्हारे यहाँ कब तक ठहरे थे? यही कोई पाँच सात मिनट? आगे जो कुछ हुआ उसका तब उन्होंने कोई हिंट दिया था? ना, ज़रा भी नहीं। ओ, मुझे छोड़ गए, शालिनी दबे स्वर में बोली। आपको छोड़ गए? बंसल सक पकाया। क्या मतलब? तभी मेड चारू दरवाजे पर प्रकट हुई और बोली, मैडम, पुलिस। शालिनी ने व्हील चेयर घुमाई और मेड के पीछे देखा। मेड के पीछे तीन व्यक्ति खड़े थे, जिनमें से दो वर्दी में थे और एक सादे कपड़ों में था। मैं इंस्पेक्टर मीना, एक बोला, Harishankar Meena S H O Jorbagh police station. ये मेरा सब इंस्पेक्टर है पुनीत बहल। तीसरे सादे कपड़ों वाले का परिचय देने की कोशिश उसने ना की। वो एक कोई पचास साल का रौबदार सूरत वाला, उम्दा तंदुरुस्ती वाला, फौजियों जैसी मुस्तैद चाल चलने वाला शख्स था। मैडम, इंस्पेक्टर कह रहा था, मुझे अफसोस है, मैं आपके लिए बुरी खबर लाया हूँ। शालिनी के मुँह से सिसकारी निकली, उसका रंग फक हो गया। मेरे पति अपनी इनोवा में मरे पाड़े पाए गए। स्टीयरिंग व्हील के पीछे कनपटी में गोली, तत्काल मृत्यु। शालिनी के गले से घुटी सी चीख निकली। कार गुड़गांव रोड और मेहरौली महिलपाल महिपालपुर रोड के क्रॉसिंग के करीब खड़ी मिली। शालिनी की आँखें मुंदने लगी। उसका शरीर लहराया। बंसल ने उसे लपक कर थाम ना लिया होता तो वो ज़रूर धराशायी होती। उसने शालिनी को वापस इसी चेयर पर बिठाया। मौत की खबर ऐसे सुनाते हैं, सादे कपड़ों वाला बड़बड़ाया। आप लोग कौन? इंस्पेक्टर शालिनी पर से निगाह हटाता बोला। मैं अशोक बंसल। बंसल बोला, ये विनोद बाली, हम माथुर साहब के बिज़नेस पार्टनर है। आई सी। मिसेस माथुर ने सुबह मैं फ़ोन किया था और बताया था कि माथुर साहब मुंबई अपने बिज़नेस अपॉइंटमेंट पर नहीं पहुँचे थे। उन्होंने दिल्ली में रात ग्यारह बजे की इंडिगो की फ़्लाइट पकड़नी थी। मेड शालिनी को पानी मिलाने की कोशिश कर रही थी। ये सब हम चेक कर चुके हैं, इंस्पेक्टर बोला। माथुर साहब रात को वापस घर लौटे थे? बंसल ने शालिनी की तरफ़ देखा। शालिनी ने इनकार में सिर हिलाया। फ़ोन किया हो, फिर इनकार। ऐसे सफ़र पर अक्सर निकलते हैं? हाँ, जवाब बंसल ने दिया। हमारी फर्म के फ़ील्ड के काम वही संभालते थे। कार पर एयरपोर्ट गए। शॉर्ट ट्रिप हो तो ऐसे ही करते थे। इतवार सुबह लौट आने वाले थे। कोई कीमती सामान था उनके पास? कैसा कीमती सामान? कैसा भी जो लूट का मुद्दा बनता। अच्छा वो नहीं, ऐसा कोई सामान उनके पास नहीं था। बटुए में था जो था। मेल ज्वेलरी नहीं पहनते थे। हम्म यह आत्महत्या का केस हो सकता है? नहीं, क्लियर कट कत्ल का केस है। आत्महत्या के लिए उनके पास गन होनी चाहिए थी। एयरपोर्ट ज़्यादा शख्स गन साथ लेकर नहीं चलता। वैसे कोई गन थी उनके पास? शालिनी ने इनकार में सिर हिलाया।
एक बत्तीस calibre Smith and Wesson pistol car में पड़ी पाई गई है, जिससे कि घातक गोली चलाई गई थी। उस गन की शिनाख्त हो जाएगी तो कातिल की भी शिनाख्त हो जाएगी। उस शिनाख्त की नौबत आने से पहले इस बाबत आप लोगों की कोई राय हो? एकाएक विनोद ने अपने मुँह पर हाथ रखा और बाथरूम की तरफ़ दौड़ा। कुछ क्षण बाद बाथरूम से ऐसी आवाज़ें आने लगी जैसे उसे उबकाइयाँ आ रही या वो उल्टी कर रहा हो। इन्हें क्या हुआ? इंस्पेक्टर बोला। बाज लोगों को वायलेंट मर्डर का तसव्वुर बर्दाश्त नहीं होता, बंसल बोला। ओ इनका मरने वाले से खांसी लगा होगा। ऐसा तो नहीं। अभी चलते हैं, बाद में तरतीब से बयान लेंगे। आइए, अगाशे साहब, सादे कपड़ों वाला पुलिसियों के साथ हो लिया। संजीदा सूरत विनोद बाली और अशोक बंसल थाने में एसएचओ के कमरे में दाखिल हुए। आगाशे के नाम से पुकारा गया शख्स उस घड़ी भी वहाँ मौजूद था। वो एसएचओ के ऑफ़िस टेबल से परे एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। विराजिए, इंस्पेक्टर मीना बोला। दोनों उसके सामने दो विजिटर्स चेयर्स पर अगल बगल बैठे। इंस्पेक्टर साहब, बंसल अप्रसन्न भाव से बोला, आपके मातहत स्टाफ ने पूरा डेढ़ घंटा मिस्टर बाली को ग्रिल किया खुद एएसपी भी इनसे सवाल कर चुका है। अभी क्या कोई कसर बाकी रह गई है? ये सवाल मिस्टर बाली खुद नहीं पूछ सकते। पूछ सकते हैं, लेकिन मेरे पूछने से कानून की कौन सी धारा भंग हो गई है? आप लोग वकील हैं, इसलिए आपसे ऐसी बातें अपेक्षित हैं। आपको मेरी या मौजूदगी से कोई ऐतराज़ है? नहीं, आप हमारे सिर माथे, रिलैक्स ना हो। भुनभुनाता सा बंसल खामोश हो गया। मिस्टर बाली, ऐसा जो विनोद से संबोधित संबोधित हुआ, मैं आपसे अनौपचारिक वार्तालाप करना चाहता हूँ। इसी वजह से यहाँ कोई स्टेनोग्राफर मौजूद नहीं, कोई रिकॉर्डिंग उपकरण मौजूद नहीं। हम एक दूसरे से फ्रैंकली पेश आएँगे तो दोनों के वक्त की बचत होगी। वारदात हुए आज पाँच दिन हो गए। लिहाजा पहले तो मैं आपको अपनी ही पुलिस की प्रोग्रेस रिपोर्ट से वाकिफ़ कराता हूँ। मेरे को क्यों? विनोद गुस्से से बोला। टेंशन में है, बंसल बोला, इसलिए ऐसा बोल रहा है। लेकिन शट अप my dear, Bansal ने मीठी झिड़क दी। दान के बचिया के दांत नहीं गिनते। सुनो, ऐसा जो सब क्या कह रहे हैं। विनोद ने कठिन भाव से सहमति में सिर हिलाया। क्राइम की हमारी रिकंस्ट्रक्शन ये कहती है कि पिछले शुक्रवार की रात को कातिल ने एयरपोर्ट तक मकतूल का पीछा किया था। आधी रात के बाद किसी वक्त मकतूल ने पार्किंग से अपनी कार उठाई थी और वहाँ से रवाना हो गया था। कातिल उसे पार्किंग में मिला था और उसने किसी तरह से मकतूल को उसे लिफ्ट देने को तैयार कर लिया था, या यूँ कहो कि वहाँ से निकल लेने के लिए तैयार कर लिया था, क्योंकि वो कहीं प्राइवेसी में, कहीं तन्हाई में मकतूल से कोई खास बात करना चाहता था। बहरहाल ऐसा हमारा मानना है कि दोनों इकट्ठे एयरपोर्ट से रवाना हुए थे। मकतूल की कार, जैसा कि मैंने बताया था, गुड़गांव रोड और महरौली महिपालपुर रोड के क्रॉसिंग के करीब खड़ी मिली थी, पर हमें यह नहीं मालूम कि उनका टाइम कितना टाइम ऑन रोड गुजरा था। पौने दो बजे सड़क पर लावारिस खड़ी इनोवा नाइट पेट्रोल कार की तवज्जो में आई थी और वहीं बाद में तब खड़ी मिली थी जबकि वारदात उजागर हुई थी। हमारे पुलिस के डॉक्टर का कहना है कि कल रात दो और सुबह चार बजे के बीच में हुआ था।
लिहाजा जब इनोवा पेट्रोल कार की तवज्जो में आई थी, तब वो दोनों, कातिल और मकतूल, भीतर बैठे बातों में मशगूल थे। अब अहम बात यह है कि जिस गन से कत्ल हुआ था और जो इनोवा में लाश के करीब पड़ी पाई गई थी, वो मिस्टर बाली आपके नाम रजिस्टर्ड है। विनोद के चेहरे का रंग उड़ा। बंसल ने अपना हाथ थपथपाकर उसे तसल्ली दी। फिर कत्ल के उद्देश्य की बात। कोई ऐसी बात सामने नहीं आई जिससे लगता कि मकतूल की ट्रिप में या आगे उनके मुंबई वाले क्लाइंट में कत्ल का कोई उद्देश्य नहीं था। क्लाइंट का तो मकतूल की मौत से कोई फ़ायदा होने की जगह नुकसान हो गया। मकतूल उसे इनकम टैक्स से डेढ़ करोड़ का टैक्स रिफंड क्लेम करा के देने वाला था, जो अब पता नहीं कौन करेगा, कैसे करेगा। मिस्टर बंसल ने मकतूल के ब्रीफ केस के कागजात का मुआयना किया और ये कहते हैं कोई कागज़, कोई डॉक्यूमेंट गायब नहीं है। रॉबरी पहले ही आउट है, क्योंकि मकतूल के पास रॉब करने लायक सबस्टांशियल नहीं था। मकतूल का क्रेडिट कार्ड उसके बटुए में कोई पंद्रह हज़ार रुपये इंटैक्ट थे। कलाई पर ओमेगा की घड़ी बाएँ हाथ की तर्जनी उंगली पर गन मेटल की अंगूठी बदस्तूर मौजूद थी। साहिबान, सोमवार तक यही वस्तु स्थिति थी। फिर उद्देश्य का हिंट हमें खुद मकतूल से मिला। कैसे? बंसल ने पूछा। उसने हमें एक चिट्ठी लिखी। जी, मार्फत अपनी सेक्रेटरी मिस लुबना। कैसे? कैसे? सोमवार सुबह सेक्रेटरी को मकतूल की डाक से एक चिट्ठी मिली जो एयरपोर्ट की स्टेशनरी पर लिखी गई थी और उस पर शुक्रवार रात की तारीख और टाइम दर्ज था। वो चिट्ठी है, ज़ाहिर है कि मकतूल कातिल से मुलाकात होने से पहले लिख चुका था, पोस्ट कर चुका था। चिट्ठी क्या थी? सेक्रेटरी के लिए हिदायत थी कि अगर वीकेंड में उसे कुछ हो जाए तो चिट्ठी के साथ जो एक और लिफाफा बंद चिट्ठी मौजूद थी, वो उसने पुलिस के हवाले करनी थी, जो कि सेक्रेटरी ने की। कमाल है। माथुर साहब की चिट्ठी में दर्ज है कि शुक्रवार शाम को एयरपोर्ट पहुँचने से पहले वो रास्ते में मिस्टर बाली वसंत कुंज आपके घर रुके थे। चिट्ठी में रुकने के बजाय आपके साथ हुई तकरार सब दर्ज है। कहने का मतलब ये हुआ कि हम आपके 20 लाख के गबन की स्टोरी से वाकिफ़ हैं और उस अल्टीमेटम से वाकिफ़ हैं जो अपनी मौत से चंद घंटे पहले मकतूल ने आपके लिए जारी किया था। आपको जानकर शायद हैरानी हो कि चिट्ठी में वो शक भी दर्ज है जो मकतूल के मन में आपको और अपनी बीवी शालिनी को लेकर था। लिहाजा आपके पास कत्ल के दो उद्देश्य गबन और लव अफेयर। अब बोलिए क्या कहते हैं? सब एक गलत फहमी का नतीजा है, विनोद व्यग्र भाव से बोला। मेरा माथुर साहब की बीवी से कभी कोई अफेयर नहीं था। ये बात मेरे भी यकीन में नहीं आती, बंसल चिंतित भाव से बोला। माथुर साहब ईर्षालु मिजाज के थे, बीवी पर खामा का शक करते थे। एक बार तो मेरे पर भी इल्ज़ाम लगाने लगे थे कि मैं शालिनी की तरफ़ कुछ ज़्यादा ही तवज्जो दे रहा था। मुझे शालिनी का नहीं पता, लेकिन बाली के बारे में मैं जानता हूँ कि यह शरीफ पत्नी भक्त आदमी है। इसके वैवाहिक जीवन में कोई खोट नहीं। यह अपने बीवी बच्चों को दिल से चाहता है। और गबन? इसने मुझे उसकी बाबत सब बताया। जो कुछ इसने किया, अपने नाकारा निकम्मे फसादी भाई हरीश के लिए किया, उसको बचाने के लिए किया। ना करता तो वह अंडरवर्ल्ड के दादा लोगों के हाथों बेमौत मारा जाता।
आपकी जानकारी के लिए बीस लाख की वो रकम ट्रस्ट के अकाउंट्स में लौट चुकी है। कैसे? कैसे लौटी? मैंने लौटाई। दोस्त और पार्टनर की खातिर यह काम मैंने किया। आई सी। लिहाजा ये गबन, मुकदमा, जेल जैसी धमकी बेमानी। ये शर्म की बात है कि माथुर साहब फर्म के पार्टनर से ऐसे बेरहमी से पेश आए। बाली की जगह मैं होता तो मेरी भी इस बात पर उनसे तकरारी होती। टेंशन में, दुश्वारी की घड़ी में कोई भी कमज़ोर पड़ सकता है और वक्ती तौर पर कोई गलत कदम उठा सकता है और फिर अपने गलत कदम को दुरुस्त कर लेता है तो इतने से कोई बेमान नहीं हो जाता। मैं वाउच करता हूँ कि बेसिकली विनोद बाली एक ऑनेस्ट आदमी है। अपनी टेंशन और दुश्वारी की घड़ी के बारे में परे कुर्सी पर बैठा आगाशे बोला, मिस्टर बाली ने खुद क्या कहा? मैं इसका जवाब देना ज़रूरी नहीं समझता। आगाशे खामोश हो गया। गन, इंस्पेक्टर बोला, गन के बारे में क्या कहते हैं? बाली की है, बंसल बोला, इसे शूटिंग का शौक है, रेंज पर रेगुलर प्रैक्टिस करने जाता है। हम दोनों तुगलकाबाद में स्थित एक शूटिंग क्लब के मेंबर हैं। बाली अपनी गन ऑफ़िस में अपनी ऑफ़िस टेबल के दराज में रखता है। खुद मैं भी ऐसे ही करता हूँ। कोई बड़ी बात नहीं कि किसी ने दराज में से गन चुरा ली हो। खासतौर से तब, जबकि ये बात किसी से छुपी भी नहीं कि बाली की गन कहाँ होती थी। हम्म अब शुक्रवार रात पर आइए। मिस्टर बाली, रात दो और चार, यानी कि शाम की की सुबह। सॉरी, मिस्टर बाली, रात दो और चार बजे के बीच आप कहाँ थे? भटक रहा था, विनोद दबे स्वर में बोला, क्या? मैं जब भी ऑफ़िस से बाहर होता हूँ, माहौल कैसा भी खुद को शांत करने के लिए सड़क पर निकल पड़ता हूँ और तब तक दिशाहीन भटकता रहता हूँ जब तक कि शांत नहीं हो जाता। कई बार तो ऐसा होने में घंटों लग जाते हैं, लेकिन मैं अपनी इस रूटीन से, इस आदत से इन बिटवीन किनारा नहीं करता। दिन रात का मौसम बेमौसम का भी लिहाज नहीं करता। मेरी इस आदत से मेरे घर वाले तो वाकिफ़ हैं ही, कई पड़ोसी भी वाकिफ़ हैं। शुक्र को मेरे साथ यही हुआ था। माथुर साहब मुझे कल्पा गए थे, भड़का गए थे। उस माहौल से मेरी बीवी चाहती थी कि मैं बेडरूम में जाके सो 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 जाऊँ, लेकिन मैं तूफानी मौसम की परवाह किए बिना घर से निकल पड़ा था। पता नहीं कितना अरसा अंधेरी तारीख सड़कों पर भटकता रहा था। तब मुझे क्या पता था कि उसी दौरान माथुर साहब का कत्ल हो जाना था। काश मैंने अपनी बीवी की सलाह मानी होती और जाके सो गया होता। भटकन के दौरान कोई मिला? किसी से आमना सामना हुआ? नहीं, आप पहले भी पूछ चुके मैं पहले भी बोल चुका हूँ। फिर बोलिए, ये समझ के बोलिए, पहले कुछ नहीं बोला। ये ये ज़ाब्ती है। पुलिस की तफ्तीश ऐसे ही होती है। एक एक बात कई कई बार पूछी जाती है। रूटीन है। जवाब दीजिए, भटकन के दौरान कोई मिला था? नहीं। वापस कब लौटे थे? याद नहीं। बस इतना याद है कि तब घना अंधेरा था। कोहरा था। आगाशे ने पूछा। नहीं, तब नहीं था। कोहरा दो ढाई बजे तक था, इंस्पेक्टर बोला। बाद में छट गया था। हाँ शायद, विनोद बोला। आप, इंस्पेक्टर फिर उससे संबोधित हुआ। अंदाजन भी नहीं बता सकते कि कब घर लौटे थे? सॉरी, नहीं बता सकता। आपकी बीवी को आपकी वापसी की खबर ना लगी? वो सोई पड़ी थी, तब गहरी नींद सोई पड़ी थी। लिहाजा अपने हक में आप कोई अलीबाई पेश नहीं कर सकते। मुझे अफसोस है, लेकिन यही बात है।
फिंगरप्रिंट्स। आगाशे यूँ बोला जैसे इंस्पेक्टर को कोई बिसरी बात याद करा रहा हो। हाँ फिंगरप्रिंट्स, इंस्पेक्टर बोला। उनकी बाबत क्या कहते? क्या कहूँ? विनोद बोला। माथुर साहब के बंसल आशापुर सर में बोला, क्या गन पर मिले? आपके जहन में खुदकुशी है, लेकिन वो बात बेमानी। गन पर कोई शिनाख्त के काबिल निशान नहीं पाए गए थे। लेकिन मकतूल की कार में पाए गए थे। उनकी क्या अहमियत है? बंसल बोला, जी, गुरुवार को मैं और बाली माथुर साहब की कार में सवार होकर हयात गए थे, जहाँ कार वॉलेट पार्किंग के हवाले की गई थी। लिहाजा कार में माथुर साहब के अलावा मेरे और बाली के फिंगरप्रिंट मिलना स्वाभाविक है। खुद माथुर साहब के फिंगरप्रिंट्स मिलना स्वाभाविक है। फिर वॉलेट पार्किंग वाले ड्राइवर के फिंगरप्रिंट्स तो होंगे ही होंगे। इंस्पेक्टर ने सहमति में सिर हिलाया। अब एक सिंपल सवाल का जवाब दीजिए, मिस्टर बाली, फिर बोला। विनोद की भवें उठी। आपने अपने senior partner T R Mathur का कत्ल किया है? नहीं। विनोद पुरजोर लहजे से बोला, हरगिज नहीं। ठीक है, मुझे आपका जवाब कबूल है। फ़िलहाल इतना काफ़ी है, आगे देखेंगे। आगे देखेंगे बोला मैंने। इंस्पेक्टर के स्वर में चेतावनी का पुट आया, इसलिए उपलब्ध रहिएगा, ओके? विनोद ने सहमति में सिर हिलाया। बंसल थाने से बाहर आकर विनोद बोला, मुझे एक बात मालूम होनी चाहिए। क्या? बंसल सशंक भाव से बोला, तुम क्या सोचते हो? किस बारे में? मैं कातिल मैंने माथुर साहब को शूट किया नो चांस। दिल से कह रहे हो? हाँ। Thank you thank you very much. सुनकर चैन पाया मैंने। फिर भी मैं महसूस करता हूँ कि तुम्हें टॉप क्लास लीगल काउंसलिंग ज़रूरत है। मैं ये जानते बूझते कह रहा हूँ कि तुम खुद एक वकील हो। कौन? कोई है ना नाम है? प्रफुल्ल बगाव वधावन। ठीक है, मैं अपॉइंटमेंट माँगता हूँ उससे। शाम तक विनोद वाली गिरफ़्तार हो गया। उसे फर्म के निजामुद्दीन ईस्ट में स्थित ऑफ़िस से गिरफ़्तार किया गया। वधावन को खबर कर दो। विनोद बंसल से बोला, मेरी बीवी को भी। इस हिदायत के साथ कि थाने भागती न चली आए। बच्चों को बोल दो कि मैं कुछ दिन के लिए बाहर गया। ओके, बंसल संजीदगी से बोला। अगली सुबह विनोद वाली को रिमांड के लिए अदालत में पेश किया गया। पुलिस को दो दिन का रिमांड मिला। दिन बाद उसे फिर अदालत में पेश किया गया और उसकी तरफ़ से जमानत की अपील लगाई गई। जज ने जमानत राशि पच्चीस लाख रुपए मुकर्रर की, जिसका इंतज़ाम कर पाना विनोद बाली के लिए असंभव था। फिर उसे मालूम पड़ा कि उसकी बीवी ने जमानत राशि भर दी। फिर बीवी ने ही उसे आकर बताया, तुम आज़ाद हो, कीर्ति बोली। पच्चीस लाख? विनोद बदावाज सा बोला, तुम्हारा पैसा? हमारा पैसा। फिर भी जमानत की रकम वापस हो जाती है। तुम बेगुनाह हो। कोर्ट के तुम्हें बेगुनाह घोषित कर दे, रकम वापस हो जाएगी। मैं बेगुनाह हूँ? सॉरी मुझे मालूम है ये टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट है, तुम फ़िक्र मत करो। शाम तक विनोद वाली वापस अपने घर पर था, जहाँ उसने अशोक बंसल के साथ चीयर्स बोला। बंसल जी, कीर्ति ने पूछा, वो बड़ा वकील प्रफुल्ल वधावन क्या कहता है?
केस ट्रायल पर लगेगा, बंसल बोला। तो बाली को रिप्रेजेंट करेगा ना? वो तो वो करेगा। वैसे क्या कहता है? ट्रायल में इनके चांसेस के बारे में क्या कहता है? उस बारे में तो अभी तक कुछ नहीं बोला। ओ, कीर्ति कुछ क्षण खामोश रही, फिर बोली, इनका कोई दुश्मन है जिसकी खुद इन्हें खबर नहीं। अरे, विनोद के मुँह से निकला। मैं फिर कह रही हूँ, कोई है जो तुमसे खासी नफरत करता है, जिसने गन चुराकर कत्ल किया और तुम्हें फंसा दिया। सोचो सोचो किसी ऐसे शख्स के बारे में। विनोद का सिर इंकार में हिला। कीर्ति, बंसल बोला, मुझे तुम्हारी सोच से इत्तेफाक नहीं है। गन के बारे में यूँ समझो कि किसी ने हासिल मौके का फ़ायदा उठाया। उसे तुम्हारे हस्बैंड की गन हथियाने का मौका मिला, उसने वो हथिया ली। मेरी गन हथियाने का मौका मिलता तो मेरी हथिया लेता। बस इतनी सी बात है। अच्छा कीर्ति संदिग्ध भाव से बोले हाँ मेरे ख्याल से किसी की विनोद से नहीं, माथुर साहब से रंजिश थी। अब पता कैसे लगे कि ऐसा शख्स कौन है जो एकाएक माथुर साहब के खून का प्यासा उठा? किसी के पास उस सवाल का जवाब नहीं था। विनोद वाली का वीकेंड तन्हाई सी में गुजरा। फ़ोन गनगनाता रहा, कॉल बेल बजती रही, पर कीर्ति ने न उसे कोई फ़ोन सुनने दिया, न मेन डोर के पास फटकने की। उस दौरान विनोद भी अपनी सोच में अनमना सा बना रहा। रविवार रात को उसके जहन से अनिश्चय के बादल छटे और उसने अपना पहला कदम, दृढ़ कदम निर्धारित किया। उसके बाद कितनी देर कीर्ति ने उसे बेडरूम में कंप्यूटर के हवाले देखा और उस दौरान उसने अपनी बीवी को करीब न फटकने दिया। फिर उसने उसे प्रिंटर पर एक प्रिंट निकालते और उसे एक लंबे लिफाफे में बंद करके जेब के हवाले करते देखा। आखिर वो बेडरूम से बाहर निकला। क्या बात है? कीर्ति व्यग्र भाव से बोली, तुम क्या है एक बात? विनोद शांति से बोला, जो तुम्हें कभी नहीं बताई, किसी को भी नहीं बताई। एक वादे के तहत किसी को ना बताई, लेकिन अब एक बड़ा फैसला करने का वक्त आ गया अरे क्या पहेलियाँ बुझा रहे हो? उसके बाद सब ठीक हो जाएगा, बस फ़िक्र करना बंद कर दो, मेरे पर भरोसा रखो। लेकिन थोड़ी देर में आता हूँ। लेकिन सुनो तो उसने ना सुना। अपार व्यस्तता का प्रदर्शन करता वो वहाँ से निकल पड़ा। वो घर से थोड़ा दूर निकल आया तो ठिठका। उसने मोबाइल निकालकर उस पर एक नंबर पंच किया। जवाब में उसे मेट की आवाज़ सुनाई। चारू, मैं विनोद बाली बोल रहा हूँ। मैडम से बात करा। कुछ क्षण बाद इसके कान में शालिनी माथुर की आवाज़ पड़ी। विनोद, वो अप्रसन्न भाव से बोले, क्या पागल हो गए हो? मैंने तुम्हें बोला नहीं था। मुझे शक है माथुर साहब ने ये फ़ोन टैप कराया हुआ था, फिर भी। ज़रा चुप करो और मेरी बात सुनो। क्या सुनूं? मिलना है। क्या? कल शाम को ऑफ़िस से लौटते वक्त घर में मौजूद रहना। और कहाँ जाऊँगी इतनी जल्दी? अभी तो उनको गए दस दिन हुए। ठीक है, आना। ये ज़ाहिर करते आना कि अफसोस करने आए। मेरे साथ कोई होगा। कौन? मालूम पड़ेगा। मत करो ऐसा। क्या मेला लगाना है? दो जनों से मेला नहीं लगता। समझना, वो भी अफसोस करने आया। कल शाम साढ़े छः बजे। बंद करता हूँ। उसने संबंध विच्छेद कर दिया। कॉलबेल के जवाब में मेड चारू ने दरवाज़ा खोला। उसने संदिग्ध भाव से विनोद के पहलू में खड़े व्यक्ति की ओर देखा। ये मिस्टर भल्ला है, विनोद बोला, मेरे साथ है।
भल्ला एक दुबला पतला बाई फोकस लगाने वाला अधेड़ था जो साफ़ नर्वस दिखाई दे रहा था। उसके पास एक बैग था जिसे वो कभी दाएँ हाथ में लेता था तो कभी बाएँ हाथ में लेता था। मैडम कहाँ है? विनोद ने पूछा। ऊपर। इन्हें बैठक में बिठाओ, मैं ऊपर होके आता हूँ। भल्ला फाइव मिनट्स भल्ला ने सहमति में सिर हिलाया। विनोद अपना ब्रीफ केस संभाले ऊपर शालिनी के बेडरूम में पहुँचा। वो उसे सफ़ेद साड़ी, सफ़ेद सादी, सादा साड़ी ब्लाउज में मिले। उसके जिस्मों पर कोई जेवर नहीं था। यहाँ तक कि कानों में कोई टॉप्स या बालियाँ तक नहीं थे। गला नंगा, कलाइयाँ नंगी। नई बात थी। उसकी मेकअप विहीन सूरत भी वो पहली बार देख रहा था। मातम, वो धीरे से बोला, ज़्यादा हो गया। प्रेत लग रही हो। रिवाज है, वो गमगीन लहजे से बोले। पता नहीं ये रस्म रिवाज कब पीछा छोड़ेंगे। Better come to the point क्या चाहते हो? जवाब देने से पहले विनोद ने सावधानी से दरवाज़ा बंद किया। शालिनी इतने से ही उद्वेलित दिखाई देने लगी। क्या इरादा है? फिर बोली, मारना है या पुचकारना है? विनोद हंसा। कमाल की हो तुम, वो बोला। लेकिन जो काम साल पहले ना किया, वो अब क्या करूँगा? अब अब क्या लाट टपकाऊँगा? उसके चेहरे के भाव बदले, दफ़ा हो जाओ। दांत बीचे वो बोली, मुझे तुमसे नफरत है। क्यों? क्योंकि देर से समझ में आया था कि यह अफेयर नेताजी की तंदुरुस्ती के लिए ठीक ना होगा। उसका पिता शशिधर मुखर्जी वेस्ट बंगाल सरकार में मंत्री था। बेटी हस्बैंड की फर्म के जूनियर पार्टनर के पीछे पंजे झाड़ के पड़ी थी। मीडिया को लीक हो जाती तो कैसी लगती ये खबर? जब मेरे पर मरी जाती थी, शैतान की खाला की तरह मेरे पीछे पड़ी थी, जहाँ मैं होता था वहाँ पहुँच जाती थी, तब मेरे से नफरत नहीं थी। वो रसीले प्रेम पर, प्रेम पत्र भूल गई, जो तुम मेरे, जो जो तब तुम मेरे को लिखा करती थी। मेरा एहसान है तुम पर, जो मैंने उन सुलगते प्रेम पत्रों की कभी किसी को भनक ना लगनी थी। गेट आउट मैंने हमेशा तुम्हारा बचाव किया, हिफाजत की हिफाजत की, प्रोटेक्ट किया। लेकिन करता ही नहीं रह सकता। किस फिराक में हो? मैंने सबको बोला है, पुलिस को, पब्लिक प्रोसिक्यूटर को, अपने वकील प्रफुल्ल बधावन को, अशोक बंसल को कि शुक्रवार रात को कत्ल के आसपास मैं सुनसान सड़कों पर भटकता फिर रहा था। लेकिन उस वक्त उस वक्त की, कत्ल के वक्त के आसपास की, रात दो से चार बजे तक की मेरे पास कोई एलिबाई नहीं। मेरी बदकिस्मती की जो मैं कहता, जो सच है उसे मैं साबित नहीं कर सकता। वो खामोश रही। मुझे एलिबाई चाहिए और मुझे तुम्हारे से हासिल होगी। मेरे से? अब मुझे उन लोगों को बताना मेरी मजबूरी बन गई है कि उस रात एक बजे से लेकर सुबह चार बजे चार बजे तक मैं तुम्हारे साथ था। तुम्हारे साथ, यहाँ इस बेडरूम में। बस हम दो जने, साढ़े तीन घंटे एक साथ यहाँ। अब कहना होगा कि कत्ल के वक्त की मेरे पास शुरू से एलिबाई थी। मैं ज़ुबान बंद नहीं रख सकता। अब मुझे सब बोलना पड़ेगा। नहीं, मजबूरी है। कोई विश्वास नहीं करेगा। यह अंदेशा है। कौन मानेगा कि उस रात यहाँ इस बेडरूम में पूरे साढ़े तीन मैं तुमसे मनोहार करता रहा कि मुझे बर्बादी से बचा लो, अपने पति को मना लो कि वो मेरे खिलाफ गबन का मुकदमा खड़ा करने की कोशिश ना करे, मुझे गिरफ़्तार कराने की, जेल भिजवाने की कोशिश ना करें। साथ में दूसरी बात भी सोचो, अगर ये बात खुल गई, जो कि यकीनन खुल सकती कि कैसे तुम मेरी प्रेम दीवानी बनी हुई थी कि तड़पते, फड़कते, आओ कराओ प्रेम पत्र लिखती थी, तो शहीद मैं नहीं, दो जने होंगे। उसका रंग फक पड़ गया। मैं मानता हूँ उस रात के बारे में जो सोचेगा बहुत बुरा सोचेगा, लेकिन क्या करे? भुगतना पड़ेगा, वरना मैं तो क्या काम से? मेरी बीवी अपाहिज है। ऐसी स्थिति में औरतें अपने मर्द की बेवफाई के बारे में सोचती ही। मैं जानता हूँ यह बात उस पर भारी पड़ेगी, लेकिन क्या करूँ? मेरी मजबूरी, मेरे सामने फांसी का बंदा झूल रहा है। मैं जो ना कर गुजरूँ, वो थोड़ा है। तुम्हारी ये अली भाई मेरी लाइफ इंश्योरेंस। मैं सलामत रहूँगा तो बीवी बच्चों के साथ किसी काम का होऊँगा नहीं। होऊँगा ना, मैं बर्बाद हो जाऊँगी। सॉरी, मुझे ये बात मंजूर नहीं। मंजूर करनी पड़ेगी। हरगिज़ नहीं तो मुझे मजबूर नहीं कर सकते। करना पड़ेगा तो करूँगा ज़रूर। हे भगवान, कुछ क्षण खामोश रही। उस दौरान वो बेचैनी से पहलू बदलती रही। करना क्या होगा? फिर पस्त भाव से बोले, मैंने एक स्टेटमेंट तैयार की है। अभी तो बस इतना करना है कि उस पर साइन करने हैं। मेरे साथ एक आदमी है जो नोटरी पब्लिक है। नीचे ड्राइंग रूम में बैठा भल्ला नाम। तुम स्टेटमेंट पर साइन करोगी, वो स्टेटमेंट पर नोटरी की मोहर लगा देगा। वो वो पढ़ेगा? नहीं, सिर्फ़ तुम्हें साइन करते देखेगा और नोटरी की मोहर लगा देगा। उसे हरगिज़ भी मालूम नहीं हो पाएगा कि स्टेटमेंट में क्या दर्ज है। मैं स्टेटमेंट को घर नहीं ले जाऊँगा। उसे ले जाकर अपने ऑफ़िस सेफ़ में लॉक कर दूँगा। मेरी तरफ़ ऐसे देखने का कोई फ़ायदा नहीं। मैंने अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। तुम मेरी ज़रूरत को समझो। ठीक है। क्या ठीक है? अरे बुलाओ अपने नोटरी को, मैं साइन करती हूँ। विनोद ने ब्रीफ केस खोला और उसमें से लंबा लिफाफा निकाला। पहले स्टेटमेंट को पढ़ लो, फिर बोला। उसने लिफाफे में से कंप्यूटर से निकाला, प्रिंट बाहर खींचा और उसे आगे शालिनी को सौंपा। शालिनी ने सावधानी से अक्षर उसे पढ़ा और फिर उसे वापस सौंप दिया। खुद कर्ज वो नफरत भरे स्वर में बोली। स्टेटमेंट हाथ में लिए विनोद ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला और चौखट से सिर निकालकर ज़ोर से आवाज़ लगाई, भल्ला, जरा ऊपर आना। अपना बैग संभाले नर्वस भल्ला ऊपर पहुँचा। उसने एक निगाह शालिनी पर डाली, फिर तत्काल परे देखने लगा। यह मिसेस शालिनी माथुर हैं, विनोद ने परिचय दिया। दिवंगत तिलक राज माथुर की बेवा। इतना कहना काफ़ी है या कोई प्रूफ ऑफ़ आइडेंटिटी पेश करना होगा? काफ़ी है, वो बोला। तो करो अपना काम। भल्ला ने अपने बैग में से स्टैम्प पैड और नोटरी की गोल मोहर निकाली। विनोद ने स्टेटमेंट के फुल स्केप कागज़ को यूँ दो बार मोड़ा कि सिर्फ़ स्टेटमेंट का निचला हिस्सा नुमाया रह जाए, जहाँ की शालिनी ने अपने नाम के ऊपर साइन करने थे। शालिनी ने यूँ साइन किया जैसे बॉल पेन के ज़रिए कागज़ पर अपना गुस्सा उतार रही है। भल्ला ने कागज़ पर नोटरी की मोहर लगा दी। विनोद ने कागज़ को वापस लिफाफे में रखा और लिफाफा अपने ब्रीफ केस के हवाले किया। उसने ब्रीफ केस को एक साइड टेबल पर खड़ा करके टिका दिया और भल्ला से बोला, आओ तो मैं बाहर छोड़ के आऊँ। भल्ला ने सहमति में सिर हिलाया और उसके साथ हो लिया। नीचे मेन डोर पर पहुंचकर विनोद ने नोटरी को उसकी फ़ीस अदा की, हाथ मिलाकर thank you बोलकर उसको विदा किया और वापस ऊपर लौटा। पीछे बेडरूम में शालिनी कुर्सी से उठ गई थी और अब बेड पर पाँव पसारे अथलेटी सी बैठी थी। विनोद को आया पाकर उसने अपेक्षा से मुँह फेर लिया। Thank you. Vinod कृतज्ञ भाव से बोला, तुमने मेरी जान बचा दी। वो खामोश रही। मैं वादा करता हूँ, जब तक पानी सिर के ऊपर होता नहीं पाऊँगा, तुम्हारी साइड स्टेटमेंट को इस्तेमाल में नहीं लाऊँगा। वो फिर भी खामोश रही। उसने विनोद की तरफ़ मुँह रखना फेरा। विनोद ने एक आसी भरी और वहाँ से रुखसत हो गया।
ये बात नहीं है यार, बंसल बोला। ज़रा मेरी सुनो आगाशे बोला। बोलिए, तुमने बंसल साहब को हिंट दिया है कि तुम्हारे पास ऐसा कुछ है जो कि तुम्हारे बचाव के सिलसिले में बहुत इंपॉर्टेंट बहुत अहम साबित हो सकता है, लेकिन किसी अनचाही वजह से तुम खामोश हो। अगर वो बात सच में तुम्हारे केस का कोई भला कर सकती है तो उस बाबत तुम्हें हरगिज़ खामोश नहीं रहना चाहिए। अब बोलो क्या कहते हो? वारदात की रात को विनोद दबे स्वर में बोला, मैंने ऐसा कुछ किया था जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था, लेकिन जो मुझे बेगुनाह साबित कर सकता है। क्या? मैं अभी नहीं बता सकता। जब बिल्कुल ही सिर पर आ बनेगी तब बताऊँगा। आ बनी तो हुई है, और क्या आ बनेगी? और क्या सज़ा है? सज़ा सुनाई जाने का इंतज़ार कर रहे हो? मूर्ख ना बनो, बोलो क्या बात है? औरत की बात है, बंसल बोला। हाँ विनोद कठिन स्वर में बोला, और मेरा उससे वादा है कि उसकी बात को मैं अपनी आखिरी पनाह के तौर पर ही इस्तेमाल करूँगा। अब आखिरी पनाह ही है। मैंने जो मुँह बंद कर रखा, वो उस औरत की खातिर ही ना रखा, कीर्ति की खातिर भी रखा जिसका तिल तोड़ना मुझे क्योंकि, क्यों कर गंवारा होता। मेरी बीवी मुझे दिलो जान से चाहती है, लेकिन वो एक औरत है, ऊपर से अपाहिज है। इन मामलों में औरत की सोच अपनी ही होती। उसे ये बात हुई, उसे ये बात पता हुई तो उसका दिल ऐसे टूटेगा जैसे कि अब क्या कहूँ। जो मैं समझाऊं वो ये है, आगाशे बोला, कि कत्ल के वक्त के आसपास तुम किसी गैर औरत के साथ थे। वो औरत तुम्हें अकाट एलिबाई दे सकती है। हाँ तौबा, बंसल बिफरा। और तुम इस बाबत अब तक खामोश हो। कैसी खोटी अकल है तुम्हारी। क्या बिल्कुल ही मति भ्रष्ट है? क्या अपनी बीवी पर तुम्हें कोई एतबार नहीं? तुम्हारी इस गंभीर संकट की घड़ी में वो क्या तुम्हारे खिलाफ जाएगी? नहीं। तो बोलो बोलो कौन है वो औरत? शालिनी। शालिनी? बंसल भौचक्का सा बोला, ओ गॉड। मिसेज माथुर? आगाशे तीखे स्वर में बोला हाँ। विनोद सिर झुकाए बोला, अपनी भड़कन शांत करने के लिए उस तूफानी रात में भटक रहा था। ये सोच सोच कर परेशान होता भटक रहा था कि कैसे मैं माथुर साहब को गबन की एफआईआर कराने से और मुझे गिरफ़्तार कराने से रोक सकता था कि एकाएक मुझे शालिनी का ख्याल आया। मुझे मालूम था कि शालिनी का माथुर साहब पर ऐसा प्रभाव था कि वो उसकी हर बात माने, मान जाते थे। वो मनोहार करती तो माथुर साहब यकीनन मेरे खिलाफ कोई कदम उठाने से बाज आ जाते। नतीजतन उस तूफानी रात में, रात की उस घड़ी मैंने उसे फ़ोन किया। मालूम पड़ा वो जाग रही थी और टीवी पर चलाकर कोई अपनी पसंदीदा फ़िल्म देख रही थी। मैंने बोला कि एक गंभीर मसला था जिसकी वजह से मैं उससे मिलना चाहता था और उसी घड़ी उसके पास पहुँचना चाहता था। उसने हाँ बोल दी। फिर मैं जोरबाग पहुँचा तो घंटी बजाने की जगह फ़ोन लगाकर उसको अपनी आमद की खबर दी। मेड चारू तब सोई पड़ी थी। उसने खुद नीचे आकर मुझे दरवाज़ा खोला। तब टाइम क्या था? एक बजने को था। कब तक ठहरे? साढ़े चार बजे तक। उसे अपनी सिफारिश करने को मनाने के लिए इतना टाइम लगा? अब विनोद खोखली हँसी हंसा। लगा तो लगा।
खैर, फिर फिर क्या? फिर मैं लौट आया। अब आप समझ ही सकते हैं कि क्यों मैं इस बाबत खामोश रहा। मुझे बताइए कि कैसे मैं अपनी बीवी को समझाता कि उस रात को साढ़े तीन घंटे मैंने एक पराई औरत के साथ उसके घर, उसके बेडरूम की तन्हाई में बिताए थे। साढ़े तीन घंटे? बंसल बोला, आधी रात बाद, जबकि वो नाइटी में होगी। गॉड। हुआ क्या? आगाशे बोला, उसने तुम्हारी सिफारिश करना कबूल किया? नहीं, तभी तो इतना टाइम लगा। मेरी फरियाद सुनते ही उसे कबूल होती तो क्यों इतना टाइम लगता? हम्म वो तो वो तो अब क्या बोलूँ? बंसल बोला, तुम्हारे दिल पर रखती थी। तुम्हारे पर दिल रखती थी। तुम ही तो थे जो उससे बिदकते थे। तभी, तब भी वो तुम्हारा साथ देना ना कबूल हुआ। सीधे कबूल ना हुआ। कोई शर्त रखी? हाँ। क्या? सोचो। गॉड गॉड, फेवर के बदले में फेवर, नवाजिश के बदले नवाजिश, ये सौदा हुआ। हाँ। तुम उसकी बाहों में वो तुम्हारी संकट मोचन। हाँ गॉड। ड्रामाई बातें छोड़ो, आकाशे बोला। अब अहम बात यह है कि क्या वो औरत तुम्हें अलीबाई देगी? तुम्हारे हक में गवाही देने के लिए कोर्ट में खड़ी होगी? कैसे इनकार करेगी? मेरे पास उसकी दस्तखत शुदा नोटराइज स्टेटमेंट है। गुड, कहाँ है स्टेटमेंट? ऑफ़िस में मेरी सेफ़ में। चार गुना नौ के एक लंबे ब्राउन लिफाफे में ऊपर गोपनीय लिखा है। रबर बैंड चढ़ा हुआ है। मेरे ख्याल से इतनी शिनाख्त काफ़ी है। काफ़ी है। अपने पार्टनर को सेफ़ खोलने की इजाज़त दो। कॉम्बिनेशन सेफ़ है तो नंबर बोलो। चाबी वाली है तो चाबी मुहैया करवाओ। कॉम्बिनेशन सेफ़ है। गुड। चाबी मुहैया कराने के मुकाबले में कॉम्बिनेशन बात बताना आसान होगा। बतौर गवाह मैं भी पेंसिल सबके साथ जाऊँगा। कॉम्बिनेशन बोलो। विनोद ने बोला, तुम समझते हो ना? आकाशे बोला कि ये नंबर नहीं, तुम्हारे लिए खुल जा सिमसिम है। तुम्हारी तकदीर की चाबी है, मिलते हैं। एक घंटे बाद वो फिर कैदी विनोद बाली के रूबरू थे। बंसल ने लिफाफा विनोद की गोद में डाल दिया। तुमने खोला नहीं? विनोद हैरानी से बोला, नहीं। बंसल बोला, खुद खोलो। विनोद ने सहमति में सिर हिलाया। उसने रबर बैंड हटाया, लिफाफा खोला और अपनी दो उंगलियाँ भीतर सरकाई। तत्काल उसके चेहरे पर ऐसे भाव आए जैसे सांप सूंघ गया हो। क्या हुआ? बंसल शशंक भाव से बोला। कोई प्रैक्टिकल जोक है ये? अरे क्या हुआ? लिफाफा खाली है, इसमें स्टेटमेंट नहीं है। क्या? खुद देख लो। उसने बंसल की तरफ़ लिफाफा बढ़ाया तो आकाश ने बीच में ही थाम लिया। उसने उसके मुँह को फैलाकर भीतर झांका। लिफाफा फकीर की झोली की तरह खाली था। आखिरी बार स्टेटमेंट कब देखी थी इसमें? उसने पूछा। कभी भी नहीं, विनोद बोला। देखने का क्या मतलब था? क्या ज़रूरत थी? एक महीना मैं बेल पर रहा। उस दौरान मैंने कई बार सेब खोली, कई बार लिफाफा उसमें पड़ा देखा, लेकिन एक बार भी मेरे मन में यह ख्याल ना आया कि मैं उसे खोलकर स्टेटमेंट के लिए चेक करूँ। कोई ज़रूरत ही नहीं थी। मैंने खुद स्टेटमेंट तय करके उसमें रखी थी और लिफाफे को सेफ़ के हवाले किया था, जिसे कि मेरे सिवाय कोई खोल नहीं सकता था। कहाँ जाती स्टेटमेंट? कहाँ चली गई स्टेटमेंट? क्रोध और हताशा में वो अपने बाल नोचने लगा। इजी इजी बंसल सांत्वनापूर्ण सर में बोला।
Easy does it my dear. किसी ने कॉम्बिनेशन का तोड़ निकाल लिया, किसी ने सेब खोल ली। किसने? किसने किया ऐसा? मेरी सेक्रेटरी के सिवाय ये मौका किसी को नहीं हासिल था, लेकिन उसे कॉम्बिनेशन नहीं मालूम था। सेफ़ से लगता था कि उसे जबरन खोला गया था। नहीं, बिल्कुल नहीं। तो ये क्या गोरख धंधा है? जो हुआ ठीक नहीं हुआ गाशे बोला। लेकिन फिर भी कोई बहुत बड़ा बिगाड़ नहीं हुआ है, कोई कहर नहीं टूट पड़ा है। मिसेस शालिनी माथुर खुद अदालत में पेश हो सकती हैं और उस रात की बाबत अपना बयान दे सकती हैं। मैडम की वो स्टेटमेंट भी अदालत में पेश होती तो उसका सब स्टैशनिएट करने के लिए मैडम का औपचारिक तौर पर अदालत में पेश होना अवश्यम भावी था। मैंने गलत कहा, मिस्टर बंसल? आप वकील है, बोलिए। ये बात तो है, बंसल बोला। मैं शालिनी से बात करता हूँ। उसे कोर्ट में पेश होना होगा, विनोद बोला। ना कबूल हुआ तो होगा। मैं आगाशे साहब को साथ लेके जाता हूँ। हम मना लेंगे शालिनी को। ठीक है फिर। इस बार दोनों अगले रोज लौटे। विनोद की दोनों विनोद की दोनों की सूरतों पर निगाह पड़ी तो उसका दिल बैठने लगा। क्या हुआ? वो सूखे कंठ से बोला, बुरा हुआ। बंसल निराश भाव से गर्दन हिलाता बोला, माथुर साहब के घर को ताला लगा है, शालिनी गायब है। क्या? मैंने बहुत पता किया, वो कहीं ढूंढे नहीं मिल रही। दाता, हौसला रखो। हौसला रखो? साली कहीं से कोई गुड न्यूज़ नहीं मिलती। क्या हौसला रखो? हौसला ज़रूरी है मेरे भाई, हौसला नहीं रखोगे तो क्या करोगे? दाता every cloud has a silver lining you know खोखली तसल्ली है। मेरी भी यही सलाह है, आकाशे बोला। हौसला रखो, ऊंच नीच हमेशा होती है, सबके साथ होती है। उससे हिम्मत नहीं हार देनी चाहिए। कोई किसी के लिए खड्डा खोदता है तो खुद उसमें गिरता है। किताबी बातें, मेरी अली भाई तो गई ना। हमेशा के लिए नहीं, वो औरत कहीं चली गई है, लौट आएगी। घर बार हमेशा के लिए छोड़कर नहीं जा सकती वो। मालूम करेंगे, पता निकालेंगे कि कहाँ गई है। कहने का मतलब ये है कि दुश्वारी टेम्परेरी है, उस औरत का पता लगते ही सब ठीक हो जाएगा। तुम्हारी अली भाई फिर तुम्हें उपलब्ध होगी। अब हमें बंसल बोला, किसी तरीके से शालिनी को तलाश करना है। आकाशे साहब, मैंने हम कहा, मदद करोगे? ये तो आपका फ़ील्ड है। अगर बाली चाहता है तो करूँगा, आकाशे बोला। मैं चाहता हूँ, विनोद व्यग्र भाव से बोला। दिलो जान से चाहता हूँ, लेकिन आप कर, क्या करेंगे? कैसे करेंगे? देखेंगे, लेकिन अभी तुम इस बात पर विचार करो कि वो स्टेटमेंट गई तो कहाँ गई। जब तुमने वो स्टेटमेंट साइन कराई थी, उस पर नोटरी की मोहर लगवाई थी, उसके बाद की हर बात को बारीकी से याद करो कि कब क्या हुआ था, कैसे कैसे हुआ था, कहाँ मिले थे मिसेस माथुर से इस काम के लिए, नोटरी कौन था, साइन नोटराइज स्टेटमेंट हाथ में आने के बाद क्या किया था, सब याद करो, सीन टू सीन रिकलेक्ट करो और बयान करो।
विनोद ने बड़ी संजीदगी से वो काम किया। आगाशे बोला, सच पूछो तो सब कुछ मेरे क्यास के मुताबिक ही है। मिसेस शालिनी माथुर ने स्टेटमेंट पर साइन किए। भल्ला ने उस पर नोटरी की मोहर लगाई। तुमने स्टेटमेंट को तय करके लिफाफे में रखा। लिफाफे को ब्रीफकेस में रखा और अपने ऑफ़िस लौट आए। उस दौरान ब्रीफकेस हमेशा तुम्हारे काबू में रहा। ऑफ़िस में लिफाफे को तुमने सेफ़ के हवाले किया, जहाँ कोई उसके करीब भी नहीं फटक सकता था। आखिर वो लिफाफा सेफ़ के बाहर तभी निकला, जबकि उसे बंसल ने जाकर वहाँ से निकाला। हम इस बात की गारंटी करते हैं कि हमारे लिफाफे के साथ यहाँ लौटने तक वो किसी दूसरे के हाथ ना पड़ा था, ना पड़ सकता था। इसका मतलब है कि लिफाफा तब भी खाली था जबकि सेफ़ में पड़ा था। इसका आगे मतलब यह है कि यह तब भी खाली था जबकि तुमने इसे सेफ़ में रखा था। तुम्हें मेरी बात से इत्तेफाक है? हकबगाए से विनोद ने सहमति में सिर हिलाया। इससे एक ही बात मुमकिन दिखाई देती है, आगाशे आगे बढ़ा। वो बात इस बात में छुपी है कि लिफाफा कब तुम्हारे काबू में नहीं था। वो कौन सी घड़ी थी जब वो तुम्हारे कब्जे में नहीं था? मेरी निगाह में वो घड़ी थी जब ब्रीफकेस को पीछे शालिनी के बेडरूम में छोड़कर भल्ला को विदा करने गए थे। तब दस्तखत शुदा स्टेटमेंट वाला लिफाफा तुम्हारे ब्रीफकेस में था और उन दो मिनटों के लिए तुम्हारी निगाहों से दूर था जिनमें तुम नीचे से होकर ऊपर लौटे थे। इसका साफ़ मतलब है कि स्टेटमेंट के साथ जो बीती थी, उन दो मिनटों में ही बीती थी। क्या बीती थी? क्या यह समझ पाना बहुत मुश्किल काम है? शालिनी, विनोद के मुँह से सिसकारी की तरह निकला। और कोई हो ही नहीं सकता। अब सवाल यह है कि उसने जो स्टेटमेंट तभी अपनी मर्ज़ी से साइन की थी, उन दो मिनटों में उसने उसे वापस क्यों सरका लिए? मेरे को डबल क्रॉस किया कमीनी ने, और अब गायब हो गई ताकि जुबानी बयान ना देना पड़े। गायब रह नहीं सकेगी। अभी तो गायब ही है ना, हौसला रखो, तलाश करेंगे। गायब शुदा शालिनी माथुर का सुराग अपेक्षा से जल्दी मिला। अगाशे ने उसके फैमिली डॉक्टर को खोज निकाला, जिसने कबूल किया कि नर्वस ब्रेकडाउन की शिकार शालिनी बुरे हाल में उसके पास आई थी, जबकि उसने शालिनी को राय दी थी कि उसे चेंज की, चैन की, सुकून की ज़रूरत थी, जो कि उसे कुछ अरसे के लिए दिल्ली से बाहर जाने से ही हासिल हो सकता था। तब शालिनी ने डॉक्टर को बताया था कि उसका कसौली में एक कॉटेज था, जो उसने पिछली गर्मियों में ही खरीदा था। बकौल डॉक्टर शालिनी ने कुछ अरसे के लिए मेड चारू की छुट्टी कर दी थी और शनिवार दोपहर बाद एक टैक्सी पर कसौली के लिए रवाना हो गई थी। डॉक्टर के मुताबिक कॉटेज में फ़ोन भी था, जिसका नंबर उसने आगाशे को अपने प्रिस्क्रिप्शन पैड पर लिख कर दिया। अशोक बंसल के सामने आगाशे ने वो नंबर खड़काया। कोई जवाब न मिला। कई कोशिशों के बाद कोई जवाब न मिला। वजह? बंसल बोला। कई हैं, आगाशे बोला। फ़ोन खराब होगा। वो सुनना नहीं चाहती होगी, वो कॉटेज में मौजूद ना होगी, वो कॉटेज से पक्की कहीं और खिसक गई होगी। खुदा ना करे आखिरी काम हुआ हो। विनोद बाली की कोर्ट में पेशी हुई। उसके वकील प्रफुल्ल वधावन ने बतौर डिफेंस विटनेस शालिनी माथुर का ज़िक्र किया, लेकिन उसे गवाही के लिए तुरंत कोर्ट में पेश कर पाने में असमर्थता ज़ाहिर की। जज ने दो दिन के लिए सुनवाई को मुलतवी कर दिया। कैसे बीतेगी? बंसल चिंतित भाव से आकाशे से संबोधित संबोधित हुआ। शालिनी न पेश हो पाई तो जज तो ऐसी सजा सुना देगा।
मुझे भी यही अंदेशा है, अगाशे बोला। तो क्या किया जाए? एक काम हो सकता है। क्या? कसौली चल सकते हो? कसौली? और कोई चारा नहीं। असलियत कॉटेज का चक्कर लगाने से ही सामने आएगी। अच्छा साढ़े पाँच घंटे की ड्राइव है, रात तक वापस आ सकते हैं। ठीक है। वे कसौली पहुँचे। कॉटेज की बाबत उन्हें जो बताया गया था उसके मुताबिक वो एक पेड़ों से घिरी उजाड़ कच्ची सड़क पर बहुत आगे कहीं था। पक्की सड़क पर जहाँ से कि कच्ची सड़क कटती थी, एक छोटा सा सिंगल पंप वाला पेट्रोल पंप था, जिससे पता चला कि मालिक खुद ही ऑपरेट करता था। इस कच्ची सड़क पर क्या है? अगाशे ने पूछा। कुछ नहीं, मालिक बोला। बस एक दूसरे से काफ़ी फासले पर पाँच छह कॉटेज हैं, जो कि इस मौसम में तो आबाद भी नहीं होते। किसी टी आर माथुर के माथुर के कॉटेज का मालूम बंसल ने पूछा? नहीं। टी आर मतलब तिलक राज। ना। डॉक्टर कहता था, आकाशे धीरे से बोला, कॉटेज शालिनी ने खरीदा था। बंसल ने सहमति में सिर हिलाया। शालिनी कॉटेज? फिर पूछा, ना। फिर उसे ध्यान आया कि शालिनी का शादी से पहले का नाम उपनाम मुखर्जी था। मुखर्जी कॉटेज? हाँ। मालिक तत्काल बोला, वो है उधर। यहाँ से कोई एक किलोमीटर आगे पहले ही कॉटेज है, लाल खपरेल की छतों वाला। कोई मिसेज मुखर्जी मालिक बताई जाती हैं। दोनों के चेहरे पर रौनक आई। पंद्रह किलोमीटर की रफ्तार से कार चलाते आखिर वो लाल खपरेल वाली छत, छतों वाले तनहा कॉटेज पर पहुँचे। गेट पर नेम प्लेट लगी है, बंसल बोला, शालिनी मुखर्जी लिखा है। गुड, आकाशे बोला, यही है। तब आसमान पर काले बादल छाए हुए थे और शाम से पहले अंधेरा हो गया जान पड़ता था। बंसल ने गेट के ऐन सामने कार खड़ी की। हॉर्न बजाओ, आकाशे बोला। बंसल ने हॉर्न बजाया, दो तीन बार बजाया। कोई जवाब न मिला। डिपर जलाओ। बंसल ने वो काम भी किया। नतीजा सिफर। लगता है बंसल निराश भाव से बोला, चली गई। यहाँ पहुँची ही नहीं। या पहुँची ही नहीं यहाँ, आकाशे बोला। कॉटेज तो भावा कर रहा है। यहाँ रिहाइश की चुगली करने वाला वाली तो कोई बात ही नहीं दिखाई देती। गॉड, क्या बोलेंगे वाली को? अंदर चलते कॉटेज के? अभी तो कंपाउंड के फाटक से पार आगे देखेंगे। ठीक है। तुम्हारी कार में टॉर्च है? है। साथ लेके चलो। वे कार से निकले। लकड़ी का चरमराता फाटक ठेल कर वो भीतर दाखिल हुए। राहदारी पार करके वो उस लकड़ी के बने दरमियाने साइज़ के कॉटेज के सामने बरामदे में पहुँचा। दरवाज़ा खुला है, बंसल सस्पेंस भरे सर में बोला, लगता तो है। अगाशे के आगे बढ़कर, अगाशे ने आगे बढ़कर दरवाजे पर हथेली टिकाई और उसे भीतर को ढकेला। हल्की सी चरचराहट के साथ एक ही पल्ले वाला दरवाज़ा खुलता चला गया। झिझकते हुए दोनों भीतर दाखिल। बंसल ने टॉर्च की लाइट में स्विच बोर्ड तलाश किया और उस पर के सारे स्विच ऑन कर दिए। भीतर बिजली का प्रकाश फैल गया। तत्काल तलाश खत्म हो गई। शालिनी भीतर मरी पड़ी थी। वो बेडरूम के फर्श पर औंधे मुँह पड़ी थी। उसकी खोपड़ी तरबूज की तरह खुली हुई थी। करीब ही खून से लिथड़ा एक पीतल का फूलदान पड़ा था जो कि साफ़ ज़ाहिर था कि उसके उस हाल की वजह था। फूलदान के फूल उससे परे फर्श पर बिखरे पड़े थे। वो एक रंग बिरंगा भड़कीला कफ्तान पहने थी और अब उसकी उंगलियों में, कलाइयों पर, कानों में, गले में बाकायदा जेवर थे, जो उसके धनाढ़ महिला होने की चुगली करते थे। अलबत्ता जितना दिखाई दे रहा था उससे लगता था कि चेहरे पर कोई मेकअप नहीं था। लाश की हालत साफ़ बताती थी कि उसे मरे काम, मरे कम से कम चार दिन हो चुके थे। वहाँ का टेलीफोन चालू था। चार दिन? वो बाहर बैठक में आ गए तो आकाशे बोला, यानी जो हुआ पिछले इतवार को हुआ। चोरी चकारी की वारदात नहीं जान पड़ती। होती तो आता ताई ने जिस्म पर एक भी जेवर ना छोड़ा होता। ठीक, ड्रेस पर हैरानी है, क्यों? ताजी हुई विधवा के लिहाज से बहुत भड़कीली है। ओ, कोई मिलने आ रहा होगा। कोई सुसंस्कृत औरत मिलने आने वाले को कप्तान में रिसीव नहीं करती। कप्तान हाउस गाउन की तरह घरेलू घरेलू ड्रेस होती है, फिर चेहरे पर कोई मेकअप नहीं। मेरे ख्याल से जेवर रूटीन है, कप्तान इत्तेफाक से भड़कीला है। यानी कोई मिलने नहीं आ रहा था। कोई आया तो बराबर, वरना कत्ल कैसे हुआ? ठीक। लगता है जो आया उसका आगमन अपेक्षित नहीं था, या वो कोई ऐसा शख्स था जिसके सामने कैसे भी पेश होने में से कोई गुरेज नहीं था। मातम में क्यों नहीं? मॉडर्न है, आजकल मातम को लंबा घसीटने का रिवाज नहीं है। इसी वजह से चौथे पर ही क्रिया भी कर देते हैं। आई सी। पीछे गराज में उसकी कार खड़ी है, जो ज़ाहिर करती है कि खुद ड्राइव करके आई। कब? शनिवार को। क्योंकि शनिवार दोपहर तक की इसकी दिल्ली में हाजिरी स्थापित है। अपने डॉक्टर के पास ये शनिवार सुबह गई थी। मेट को इसने शनिवार सुबह टेम्परेरी तौर पर डिसमिस किया था। ओ, डॉक्टर कहता था कि उसने इसे मातम वाली सफ़ेद पोशाक में ही देखा था। लिहाजा अपना ये काया पलट इसने यहाँ आकर किया। क्यों? क्यों क्या? औरत के मिजाज को कौन भाप सकता है? लेकिन कत्ल क्यों हुआ? किसने किया? क्या उसने जो आने वाला था या एकाएक आ गया था? हो सकता है, नहीं भी हो सकता। लूट नहीं, रेप नहीं तो कत्ल क्यों हुआ? शायद रेपिस्ट का एंड मौके पर हौसला जवाब दे गया। शायद शालिनी शैतान की तरह उससे भिड़ी, जिसकी रूह में उसके पास वो करने के सिवाय कोई चारा ना बचा, जो कि उसने किया। अगर ये रेपिस्ट का काम है तो माथुर साहब के कत्ल से तो इसका कोई रिश्ता ना हुआ। तो फिर ये रेपिस्ट का काम नहीं है। मेरी अकल तो यही कहती है कि दोनों कत्ल आपस में रिलेटेड होने चाहिए और इनका विनोद बाली के फ्रेम अप से भी रिश्ता होना चाहिए। व्यवहारिक बात यह कहती है कि शालिनी का कत्ल इसलिए हुआ ताकि वो विनोद बाली के हक में गवाही न दे पाती। कोई बाली को फंसा हुआ ही देखना चाहती थी। इस लिहाज से ये उसी शख्स का काम होना चाहिए जिसने हस्बैंड का कत्ल किया। क्यों कोई बाली के पीछे पड़ा है? कोई तो वजह होगी। आगाशे एकाएक झटका फिर बोला, लोकल पुलिस को खबर करने से पहले हम इस जगह को अच्छी तरह से टटोले तो कैसा रहे? किस हासिल की खातिर? शायद कहीं से वो स्टेटमेंट हाथ आ जाए जो मकतूला ने साइन की थी और नोटरी ने हाथ के हाथ नोटराइज की थी, जो कि गायब है। जब ज़ाहिर है कि वो स्टेटमेंट खुद मकतूला ने गायब की थी तो वो इसके पास होना क्या बड़ी बात है?
बशर्ते कि इसने पहले ही उसे नष्ट न कर दिया हो। यह संभावना बराबर, फिर भी देखने में क्या अर्ज़ है? वो कोशिश की गई, कुछ हाथ ना लगा। उस रोज वो दिल्ली वापस न लौट पाए। लोकल पुलिस ने उन्हें बहुत देर रात गए फारिग फारिग किया। अगले रोज दिल्ली पहुँचने में उन्हें दोपहर हो गई। बाली को खबर करनी होगी। बंसल चिंतित भाव से बोला, मेरी तो हिम्मत नहीं, दिल ढह जाएगा उसका। मैं कर दूँगा, आगाशे बोला, thank you. Agashe jail में विनोद बाली से मिला। आगाशे साहब, विनोद व्यग्र भाव से बोला, कैसी रही? खराब। आगाशे गंभीरता से बोला, शालिनी मिली? हाँ। खराब बोला तो मतलब गवाही नहीं देगी? गवाही नहीं दे सकती। क्या मतलब? मर गई। क्या? अब वो इस दुनिया में नहीं है। क्या हुआ? कत्ल। हम कसौली पहुँचे तो वह हमें अपने कॉटेज के बेडरूम के फर्श पर मरी पड़ी मिली। खोपड़ी तरबूज की तरह खुली हुई थी, एक अरसे से मरी पड़ी थी। लेकिन कत्ल? किसने? किसने? पता नहीं। कोई क्लू भी नहीं जो कातिल की तरफ़ इशारा करता हो। हे भगवान, क्या मेरी बदकिस्मती कभी मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी? हौसला रखो, अच्छी सलाह है। हर जगह हर वक्त काम आ जाती है। I am sorry जब से यह बखेड़ा शुरू हुआ, आज पहली बार मुझे मेरे अंजाम ने सताया है। आकाश खामोश रहा। अब पता नहीं इस जंजाल से बाहर निकलने का कोई रास्ता बचा है या नहीं। वो स्टेटमेंट वो स्टेटमेंट आकाशी साहब, उसी में मेरी निजात है। क्या पता वो सुरक्षित हो, वो उसने नष्ट ना की हो। अगर ऐसा है तो वो कसौली में ही होगी। अगर आप उसे तलाश कर पाते। तलाश करने में मैंने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ना मैंने, ना बंसल ने। कॉटेज में कोई चीज़, कोई जगह नहीं थी जिसे स्टेटमेंट के लिए हमने नहीं टटोला था। लेकिन वो वहीं होनी चाहिए। उस स्टेटमेंट में मेरी जान अटकी है। वो शर्तियाँ उसके पास होगी। आप लोगों ने खास खुफिया जगह टटोली होंगी, लेकिन वो आम मामूली जगह पर भी तो हो सकती थी। मसला उसका सूटकेस देखा, हैंडबैग देखा। हाँ उसके कपड़े, जेबों वाले पुलोवर, कार्डिगन, जैकेट हाँ कार, वो भी, हर कोना खुदरा टटोला। उसके जिस्म पर बॉडी को तो टटोला नहीं होगा, वो नामुराद काम भी किया। उसके गले का हार हार का वो मानक और पन्ना जड़ा, ये बड़ा लॉकेट जो उसे इतना पसंद था, वो स्टेटमेंट पतले कागज़ की सिंगल शीट थी, उसे मोड़कर तय करके बड़े आराम से इस साइज़ का बनाया जा सकता था कि वो लॉकेट में समा जाती। क्या उस लॉकेट को खोलकर देखा था? हाँ उसमें उसकी दिवंगत माता की तस्वीर के अलावा कुछ नहीं था। कहीं किसी किताब में शालिनी को नॉवल पढ़ने का बहुत शौक था। घर से निकलती थी तो हमेशा दो चार सात लेके जाती थी। किसी नॉवल के पन्नों में सब देखा, वहाँ सात किताबें थी, सातों को टटोला। कुछ मैगजीन थी, उनको भी फुररी लगाई। कहीं कोई सीक्रेट दराज, गैराज में कोई खास जगह? नहीं भाई, किसी मेज में, वार्डरोब में, कैबिनेट में, शेल्फ में कोई सीक्रेट दराज नहीं था। गैराज में तो लकड़ी की चार दीवारों और छत के अलावा कुछ कुछ भी नहीं था। कोई शेल्फ, कोई झरोखा, कुछ नहीं। ताता। सेशन जज अप्रसन्न था और डिफेंस के वकील प्रफुल्ल बदावन से अपनी अप्रसन्नता छुपा भी नहीं रहा था। ये सेशन कोर्ट है, वो कह रहा था। यहाँ का कारोबार कोर्ट के तरीकों से चलता है, न कि डिफेंस अटर्नी के मूड और मिजाज से चलता है। पिछले शुक्रवार मैंने केस की सुनवाई को मुलतवी करना कबूल किया था।
क्यों? क्योंकि शालिनी माथुर, जो कि बतौर गवाह पेश की जाने वाली थी, का कत्ल हो गया था। अब क्या वजह है कि जो आप चाहते हैं कि सुनवाई को मुलतवी किया जाए? कोई ठोस वजह बयान कीजिए, मिस्टर डिफेंस अटर्नी। दाएँ बाएँ की बातें मुझे कबूल नहीं होंगी। प्रोसिक्यूशन भी, सरकारी वकील बोला। वक्त की बेजा बर्बादी पर अपना ऐतराज़ दाखिल कराना चाहता है, your honour. Praful Wadhawan ने दांत पीछे त्योरियाँ चढ़ाए, यूँ सरकारी वकील को देखा जैसे निगाहों से उसका कत्ल कर देना चाहता हो। Your honour, वो बोला, एक आदमी की ज़िंदगी दांव पर है। उसके मुकाबले में एक पोस्टपोनमेंट की क्या हैसियत है? क्या उसे इस बात की सज़ा मिलेगी कि उसने अपनी इतनी मज़बूत एलिबाई को छुपा के रखने की मुक्ता की? मैं अगली तारीख से इसलिए चाहता हूँ ताकि गुमशुदा स्टेटमेंट को, जिसे कि शालिनी माथुर ने अपनी ज़िंदगी में साइन किया था और मेहनत और शिद्दत से तलाश किया जा सके। स्टेटमेंट? जज बोला, जो आपका क्लाइंट कहता है कि शालिनी माथुर ने नोटरी के सामने साइन की थी। यस your honour, statement के वजूद को साबित करने के लिए मैं नोटरी भल्ला को बतौर गवाह पेश कर सकता हूँ। वो गवाही देगा कि एलीबाई वाली स्टेटमेंट उसके सामने साइन की गई थी और तुरंत बाद उसने उस पर नोटरी की मोहर लगाई थी। मिस्टर डिफेंस अटर्नी, नोटरी किसी स्टेटमेंट का गवाह बन सकता है। इस बात का कैसे गवाह बन सकता है कि स्टेटमेंट में क्या दर्ज था? पिछली पेशी में आपने खुद कहा था कि शालिनी माथुर ने टेक्स्ट को नोटरी से छुपाकर पेपर पर साइन किए थे। नोटरी भल्ला को नहीं मालूम कि उस पेपर क्या, उस पेपर पर क्या दर्ज था। उसकी तरफ़ से वो कोई वसीयत हो सकती थी, किसी परचेज का कोई कॉन्ट्रैक्ट हो सकता था, कुछ भी हो सकता था। एग्जैक्टली your honour, सरकारी वकील विजेता के इस स्वर में बोला। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि उस कथित स्टेटमेंट का हवाला केस को आगे सरकाने का, सरकाते रहने का बहाना है। ये डिफेंस पर भेजा इल्ज़ाम है your honour. Wadhawan गर्जा, हमारी केस को नाहक आगे सरकाने या सरकाते रहने की कोई मंशा नहीं है। मेन मुद्दा यह है कि उस स्टेटमेंट का वजूद मुमकिन है। यह बात हमें सरासर मुमकिन जान पड़ती है कि शालिनी मेहता ने उस स्टेटमेंट को डिस्ट्रॉय नहीं किया था, और जब तक इस बात की जरा भी संभावना है तब तक हमें उस स्टेटमेंट को तलाश करने का पूरा पूरा मौका और वक्त मिलना चाहिए। कोर्ट को यह बात कबूल है, जज बोला। लेकिन डिफेंस अटर्नी को यह बात नहीं बोलनी चाहिए कि पिछले एक पेशी में उसी ने कहा था कि वो इस बात को पूर्णतः निर्विवाद रूप से नहीं स्थापित कर सकता कि मिसेस माथुर ने साइन करने के बाद वो स्टेटमेंट प्रतिवादी विनोद वाली के पास से वापस चुरा ली थी। Your honour, police inspector Harishankar Meena ने अपने बयान में कहा था। कोर्ट को याद है क्या कहा था? वही कहा था जो पुलिस अक्सर कहती है, जो खाली बातें होती है, जिनसे कोई ठोस नतीजा नहीं निकलता। तमाम बातों से जो ठोस नतीजा निकलता है वो ये है कि अगर शालिनी माथुर ने वो स्टेटमेंट चोरी कर ली थी तो तनाई पाते ही जो पहला काम उसने किया होगा वो ये होगा कि इसका पुर्जा पुर्जा करके टॉयलेट में बहाया होगा, वरना स्टेटमेंट चोरी करने का मकसद ही पिट जाता है। फिर भी अगर वो स्टेटमेंट वजूद में है तो लाख रुपए का सवाल ये है कि कहाँ है। आपके खुद के गवाह कहते हैं कि कॉटेज की बारीक तलाशी में वो उन्हें वहाँ नहीं मिली थी। कोर्ट ऑर्डर प्राप्त करके पुलिस से उसका बैंक लॉकर खुलवाया तो वहाँ नहीं मिली थी। मेड चारू इस बाबत पूछताछ की गई, हस्बैंड के ऑफिस को भी पूछताछ और तलाश के दायरे में लिया गया, लेकिन वो स्टेटमेंट कहीं से भी बरामद न हो सकी। इन तमाम बातों से ये कोर्ट इसी नतीजे पर पहुँचता है कि या तो उस कथित स्टेटमेंट का कभी कोई वजूद था ही नहीं, था तो अब नहीं है। लिहाजा एक फर्जी सी बात के दम पर कोर्ट को सुनवाई मुलतवी करना कबूल नहीं। या your honour, सरकारी वकील बोला, डिफेंस मुलजिम विनोद वाली को बतौर गवाह अदालत में पेश करे ताकि स्टेटमेंट की रूह में हम उसे क्रॉस एग्जामिन कर सकें और डिफेंस को प्रोसिक्यूशन से सीखने की ज़रूरत नहीं। वधावन गुस्से से बोला कि डिफेंस ने अपना केस कोर्ट में कैसे प्रेजेंट करना है। ऑर्डर, जज बोला, अटर्नीज आपस में रिमार्क पास ना करें। Your honour, Wadhawan आगे बोला, इस बात को नहीं नकारा जा सकता कि मकतूल टी आर माथुर की पत्नी का भी कत्ल हो गया, क्योंकि शालिनी माथुर की लाश कत्ल का अपने आप में सबूत है। मेरी संयोगों में कोई आस्था नहीं। जब एक आदमी का कत्ल होता है और उसके पीछे पीछे उसकी पत्नी का भी कत्ल हो जाता है तो इसे सहयोग नहीं मान सकता। तो मेरी अकल यही कहती है कि दोनों कत्लों में ज़रूर कोई रिश्ता है। वर्तमान केस में रिश्ता प्रत्यक्ष है। शालिनी माथुर का कत्ल इसलिए हुआ ताकि वो मुलजिम विनोद बाली की बेगुनाही की अलीबाई न बन सके और विनोद बाली को सजा होने की गारंटी हो सके। यह एक अहम मुद्दा है your honour, जिसके क्लियर होने से पहले मुलजिम को गुनाहगार करार दिया जाना उसके साथ सख्त नाइंसाफ़ी होगी। मैं फिर जोर देकर कहता हूँ your honour कि मेरे क्लाइंट को फंसाया जा रहा है और यह काम करने वाला वो शख्स है जो कि ASLI APRADHI है, जिसने कि ऊपर नीचे दो कत्ल किए। कहने का मतलब यह है कि इस केस को अभी और पड़ताल की और तफ्तीश की ज़रूरत है, इसलिए इंसाफ के नाम पर डिफेंस को अभी और टाइम मिलना चाहिए। डिफेंस के पास अपनी बात को मजबूती देने के लिए या अपने क्लाइंट को बेगुनाह साबित करने के लिए कोई पुख्ता सबूत नहीं है, इसलिए यह कोर्ट उसकी दरख्वास्त नामंजूर करता है। लंच के बाद केस की सुनवाई जारी रहेगी। कोर्ट के बाहर बंसल आगाशे से टकराया। मैं आप ही को तलाश कर रहा था, वो बोला। बाली की बीवी आपसे बात करना चाहती है। अच्छा आगाशे तनिक हड़बड़ाया। जी हाँ। ठीक है, कहाँ? कोर्ट में जो कैदियों के लिए कमरा है वहाँ। दोनों वहाँ पहुँचे। वहाँ कीर्ति विनोद का हाथ थामे बैठी। दोनों के चेहरों पर गम की घटाएँ साफ़ छाई साफ़ दिखाई दे रही थी। आपका तो बड़ा नाम था सर, क्राइम के फ़ील्ड में। आकाशे को देखते कीर्ति भर रहा कंठ से बोली, इनके लिए तो कुछ ना कर सके। कीर्ति, विनोद चेतावनी भरे स्वर में बोला, क्या करें कीर्ति, उसका जीवन बर्बाद हुआ जा रहा है। क्या करें कीर्ति, ये क्रिमिनोलॉजिस्ट है, क्राइम को खाली एनालाइज कर सकते हैं, तुम्हें किसी असली डिटेक्टिव को एंगेज करना चाहिए था। कीर्ति खामोश, बोलने दीजिए इन्हें। आकाशे शांति से बोला, शायद ये ठीक ही कह रही हैं, मेरे को इस केस में दखल अंदाज नहीं होना चाहिए था। मिसेस बाली, मैं हूँ गलत आदमी इस मामले में, लेकिन इस वजह से नहीं जो कि आपके जहन में, किसी भी वजह से सही, कुछ कर तो ना सके इनके लिए। सही फरमाया आपने, मुझे इस केस से दूर रहना चाहिए था, लेकिन फिर कहता हूँ उस वजह से नहीं जिसे आप रेखांकित कर रही हैं। कीर्ति सक पकाई, बंसल भी। और क्या वजह? कीर्ति बोली। आकाशे ने जवाब न दिया। लगता है आप जानते हैं, आपके चेहरे पर लिखा है आप कुछ जानते हैं, जानते हैं लेकिन बोलेंगे नहीं।
ऐसा ना कीजिए, बोलिए क्या जानते हैं? क्या है आपके मन में? क्या है? क्या है? कौन है? कौन है इस साजिश के पीछे? भगवान के लिए बोलिए बोलिए। कीर्ति शांत, बोलिए बोलिए सर, बोलिए। बोलता हूँ। आकाश कठिन स्वर में बोला, मुझे अफसोस है मैडम, मैं आपके पति को नहीं बचा सकता। अब बहुत देर हो चुकी है। बहुत देर हो चुकी है? क्या मतलब है आपका? कैसे आप ये कह सकते हैं जबकि अभी कीर्ति कीर्ति, बंसल भी बोला, कीर्ति प्लीज़ कंट्रोल योरसेल्फ भाव बहल कीर्ति ने ज़ोर से होंठ पीछे क्या बात है आकाशे साहब? बंसल आकाशे से मुखातिब हुआ। आपकी बातों से लगता है कि आप खांसी कुछ जान गए हैं और किसी बात को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। बोलिए, क्या बात है? बात तुम्हारे पार्टनर को मालूम है। आकाशे गंभीरता से बोला, फिर वो विनोद की ओर घूमा। क्यों भाई, मैं बोलूँ क्या बात है? विनोद ने सिर उठाया। उसकी निगाह पैनी होती बंसल और कीर्ति की उद्दिग्ध सूरतों पर फिरी, फिर आकाशे पर आकर ठिठकी। नहीं, वो स्पष्ट सुसंयत स्वर में बोला। विनोद बाली को फांसी की सजा हुई, फिर फांसी का दिन आया। नए साल के पहले महीने के पहले सोमवार को सुबह आठ बजे, पौने आठ बजे थे जबकि आकाशे की निगाह घड़ी पर थी। बस पंद्रह मिनट और, तभी इंस्पेक्टर हरिशंकर मीना उसके करीब पहुँचा। मुझे उम्मीद नहीं थी यहाँ मिलेंगे, वो बोला। यूँ ही चला आया, आकाशे लापरवाही से बोला, तुम कैसे? मेरे थाने का केस था, मेरी ड्यूटी थी हाजिर होना। ओ, बाली से मिले? हाँ स्पेशल रिक्वेस्ट पर, जो कि हैरानी है कि कबूल हुई, लंबी बात की। ओ, इंस्पेक्टर एक क्षण ठटका फिर बोला, बीवी उसकी? हाँ। मुलाकाती कक्ष में अशोक बंसल के साथ बैठी है, आँसू नहीं थम रहे, स्वाभाविक है, एक बात बोलूँ? ज़रूर। इस बार आप मेरी समझ से बाहर हैं। अगर आपके पास कुछ था जो बाली को बचा सकता था तो चुप क्यों रहे? मेरे पास कुछ है? चलिए, ऐसे सही कि आपने कुछ देखा जो हमने ना देखा। क्या माजरा है? क्या बाली किसी को प्रोटेक्ट कर रहा है? ऐसा प्रोटेक्ट कर रहा है कि सूली चढ़ना भी कबूल हुआ? अगर आप ये बात जानते हैं तो आपकी चुप्पी नाजायज़ है। अभी भी वक्त है, बोलिए कुछ। अगाशे ने मजबूती से इंकार में सिर हिलाया। इंस्पेक्टर फिर ना बोला। निर्धारित समय पर फांसी मुकम्मल हुई। वार्डन उस कमरे में पहुँचा जहाँ इंस्पेक्टर मीना और आगाशे अगल बगल बैठे हुए थे। सब कुछ शांति से निपट गया, वार्डन बोला। जाने वाला आराम से गया, कोई हुज्जत नहीं। कोई झंझट नहीं, मिसाल थी। होनी थी, आगाशे भावहीन सर में बोला। उसने आपके लिए एक मैसेज दिया है। शुक्रिया बोला होगा, इंस्पेक्टर वितृष्णापूर्ण सर में बोला। यही बोला सच में, आपको कैसे मालूम? इंस्पेक्टर ने जवाब ना दिया, उसने बोला, वार्डन आगाशे की तरफ़ घूमा कि वो आपका शुक्रगुजार था। क्या मतलब हुआ उसका? मतलब उसे मालूम था, मुझे मालूम है, इतना काफ़ी है। ऐसा? हाँ ठीक है फिर, वार्डन चला गया। मेरे को तो बताओ, पीछे इंस्पेक्टर बोला, किस बात पर तुम्हारा शुक्रगुजार शुक्रगुजार था मरने वाला? अभी चलता हूँ। आकाशे एकाएक उठ खड़ा हुआ, दोपहर बाद थाने में मिलता हूँ।
थाने में एसएचओ के ऑफ़िस में इंस्पेक्टर हरिशंकर मीना और विवेक आगाशे आमने सामने बैठे थे। अब तो बोलिए, इंस्पेक्टर बोला, या अभी भी हुज्जत है? बोलता हूँ। किसी काम का निकले बोलना, ऐसा ही निकलेगा। बोलो, सारा ज़ुबान फिसलने का खेल था जिसे कि इत्तेफाक समझो या मेरी अलर्टनेस मैंने कैच किया। ऊपर से अच्छा ये हुआ कि वो बात मेरे जहन से निकल भी ना गई। हालाँकि निकल भी जाती तो विनोद बाली को उसके केस को कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं था। वो तो शुरू से ही हारीबाजी खेल रहा था, उसे कोई नहीं बचा सकता था। पहेलियाँ ना बुझाइए, ज़ुबान फिसलने के खेल वाली बात बताइए। सिर्फ़ मैंने वो बात सुनी। शालिनी माथुर से ताल्लुक रखती बात, उसका पति मर गया। वो पारंपरिक मातम में चली गई। सफ़ेद लिबास, कोई जेवर नहीं, कोई मेकअप नहीं वगैरह। लेकिन जब वो कसौली के कॉटेज में थी, वहाँ तनहा थी, वहाँ के वाकिफ कारों की निगाहों से परे थी तो उसने अपना मातमी लिबास त्याग दिया था। वो जेवर पहनने लगी थी, भड़कीले कपड़े पहनने लगी थी। ये नज़ारा जब हमने लाश देखी थी तो अपनी आँखों से किया था। जब हम दिल्ली लौटे थे तो मैं सीधा जेल में विनोद वाली से मिलने गया था, जहाँ मैंने उसे बताया था कि शालिनी माथुर का, उस इकलौती शख्सियत का, जो कि उसे अलीबाई दे सकती थी, कत्ल हो गया था। ये बात सुनकर बाली के होश उड़ गए थे। वो बार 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 एलीबाई वाली स्टेटमेंट की बाबत सवाल करने लगा था, जो कि मकतूला ने साइन करने के बाद उसके ब्रीफकेस में से वापस चुरा ली थी। एक ही अहम सवाल था उसके जहन में, क्या वो स्टेटमेंट सेफ़ थी? क्या उसका अभी भी वजूद था? क्या मकतूला ने नष्ट करने की जगह उसे कहीं छुपा दिया था? ऐसा था तो अभी भी उसके बचने की गुंजाइश थी। वो जिद करके मेरे से पूछने लगा कि क्या हमने उसे हर जगह तलाश किया था? सूटकेस देखा था, हैंडबैग देखा था, कपड़ों की जेबें वगैरह देखी थी, कार टटोली थी, गैराज कार कोना खुदरा टटोला था, लाश की तलाशी ली थी वगैरह वगैरह। स्टेटमेंट छुपाने के लिए जिस एक खास जगह का ज़िक्र उसने किया था, वो मरने वाली के गले के पसंदीदा हार का मानक और पन्ना जड़ा लॉकेट था। उसने खास तौर से पूछा था कि क्या हमने उस लॉकेट को खोल के देखा था? इंस्पेक्टर साहब, यही वो बात थी जिस पर उसकी ज़ुबान फिसली थी। इंस्पेक्टर के चेहरे पर उलझन के भाव आए। दिल्ली जेल में बैठे उसे कैसे मालूम था कि लाश कौन सा जेवर पहने थे? कैसे मालूम था कि वो वहाँ कसौली के कॉटेज में अपनी खास शिनाख्त वाले लॉकेट वाला हार पहने थी? उस उजाड़ जगह पर यह बात कातिल के अलावा किसी को मालूम नहीं हो सकती थी। ओ ओ, इसका एक ही मतलब था। शालिनी माथुर का कातिल विनोद बाली था। उसने अपने उसने उसका कसौली के कॉटेज में कत्ल किया था। इसलिए उसको मालूम था कि तब वो मानक और पन्ना जड़े लॉकेट वाला हार पहने थी। ओह, कत्ल चार दिन पहले इतवार को हुआ था। तब अभी बाली जमानत पर था और बाहर था। सोमवार को उसने ट्रायल के लिए खुद को सरेंडर किया था। सोमवार से पहले वो आज़ाद था, कसौली जाने के लिए, कहीं भी जाने के लिए। लेकिन आगाशे साहब, बात तो कहीं और ही निकल चली। उस औरत की गवाही उसे सजा से बचा सकती थी, जो इकलौती गवाह जिसको एलीबाई दे सकती थी, उसने उसी का कत्ल क्यों कर दिया?
एन यही सवाल मैंने अपने आप से किया था और जो युक्ति युक्त जवाब मुझे सूझा था वो ये था कि अगर शालिनी गवाही देने के लिए गवाह के कटघरे में पहुँच जाती तो बाली को अंदेशा था कि वो सच बोलती, हकीकत बयां करती। सच क्या था? एलीबाई गड़ी हुई थी, वो गवाही झूठी थी। झूठी? हाँ और इसी वजह से बाली की भलाई इसी में थी कि वो गवाही न दे पाती। इसकी गारंटी के लिए उसका मुँह हमेशा के लिए बंद करना ज़रूरी था। लेकिन वो ना रहती तो गलत या सही एलीबाई ही ना रहती। दुरुस्त, लेकिन बाली तो समझता था कि एलीबाई दस्तक शुदा नोटराइज स्टेटमेंट के तौर पर उसके कब्जे में थी। कत्ल के इरादे से इतवार को जब वो कसौली गया था, तब उसे नहीं मालूम था कि स्टेटमेंट का पर्चा उस ब्राउन लिफाफे में नहीं मौजूद था, जो कि उसने इतना महफूज ऑफ़िस में सेफ़ रखा था। यही, वो यही समझता कसौली गया था कि शालिनी रहती या ना रहती। एलीबाई तो इसके कब्जे में थी। ऐसा नहीं था। यह हकीकत तो उस पर शालिनी के खून से हाथ रंग चुकने के बाद तब उजागर हुई थी जब उसने ब्राउन लिफाफा सेफ़ से निकाल लाने के लिए अपने पार्टनर बंसल को सेफ़ का कोड बताया था। तभी उसे मालूम हो पाया था कि लिफाफा तो खाली था, शुरू से खाली था। एलीबाई वाला पेपर तो उसके कब्जे में कभी था ही नहीं। उसे तो शालिनी ने साइन करते ही तब वापस हथियार लिया था जब वो अपना ब्रीफकेस पीछे छोड़कर नोटरी भल्ला को नीचे से विदा करने गया था। कमाल है। अब वस्तु स्थिति ये थी कि अगर टी आर माथुर के कत्ल के केस में शालिनी माथुर की बाली के हक में एलीबाई फर्जी थी तो बाली के खिलाफ कोर्ट में कत्ल का जो केस खड़ा था वो दुरुस्त खड़ा था। वो एलीबाई उसे बेगुनाह साबित कर सकती थी। एलीबाई के बिना हर बात उसी के कातिल होने की तरफ़ मज़बूत इशारा करती थी। एलीबाई नहीं थी तो वो नहीं। आखिर वही हुआ। कोर्ट ने उसे फांसी की सजा सुनाई। हम्म। इंस्पेक्टर ने लंबी हुंकार भरी। फांसी से पहले बाली ने जेल में मेरी एक आखिरी मुलाकात हुई थी। तब मौत मुँह बाए मुँह बाए उसके सामने खड़ी थी। इसलिए उसने महसूस किया था कि अब झूठ बोलने का कोई फ़ायदा नहीं था। तब उसने बोला था कि टी आर माथुर की घर में आमद के बाद उसे गिरफ्तारी की धमकी जारी कर के रुखसती के बाद अपनी आदत के मुताबिक भड़का बिफरा हुआ तूफानी मौसम में ही जब वो घर से बाहर निकला था तो उसे ख्याल आया था कि शायद खराब मौसम की वजह से माथुर का प्लेन ना उड़ा। उसकी फ़्लाइट अनिश्चित काल के लिए पोस्टपोन हो गई हो और वो अभी एयरपोर्ट पर ही हो। उसने एयरपोर्ट पर फ़ोन लगाया तो इस बाबत की तस्दीक हुई कि उसकी क्या, सारी फ़्लाइट बैड वेदर की वजह से रुकी पड़ी थी और अभी कई घंटे उनकी उड़ान की कोई उम्मीद नहीं थी। इस बात से उत्साहित होकर बाली पहले अपने ऑफ़िस गया और वहाँ मौजूद अपनी गन अपने काबू में की। उसका तब तक इरादा माथुर को धमकाने का था कि वो गबन को लेकर उसके खिलाफ फौजदारी करने का इरादा छोड़ दे। बहरहाल, वह एयरपोर्ट पर पहुँचा और माथुर के मोबाइल पर फ़ोन करके उसने उसे बाहर बुलाया। वो बाहर आ गया तो उसने कहानी की कि वो बहुत ज़रूरी, बहुत गोपनीय बात करना चाहता था, जिसके लिए वो जगह मुनासिब नहीं थी। माथुर को उससे इत्तेफाक हुआ। उसने अपनी कार पार्किंग से निकाली, दोनों उसमें सवार हुए।
और गुड़गांव रोड और मेहरौली महिपाल रोड महिपालपुर रोड के क्रॉसिंग के करीब एक सुनसान जगह पर पहुँचे। वहाँ कार में कोई सुलह वार्ता होने की जगह दोनों में फिर तकरार हो गई, जिसने इतना भीषण रुख अख्तियार कर लिया कि बाली आपक हो बैठा। उसने माथुर को शूट कर दिया। फिर माथुर की लाश उसकी इनोवा में ढेर पड़ी छोड़कर वो जोरबाग वापस अपने घर लौट आया। ठीक, अब याद करो अगले दिन जब तुम जोरबाग माथुर के घर पहुँचे थे और मैं भी तुम्हारे साथ था तो वहाँ क्या हुआ था? तब वहाँ मकतूल के दोनों पार्टनर अशोक बंसल और विनोद बाली भी मौजूद थे। याद करो वहाँ पॉइंट थ्री टू कैलिबर की स्मिथ एंड वेसन पिस्टल का ज़िक्र छिड़ा था, जिससे कि एक घातक गोली चली थी जो कि मर्डर वेपन था। तो एकाएक विनोद बाली ने मुँह पर हाथ रखा था और बाथरूम की तरफ़ दौड़ चला था। तुरंत बाद बाथरूम में ऐसी आवाज़ें आने लगी थी जैसे वो वहाँ उपकाइयाँ ले रहा हो। तब मैंने उसके एक्शन को ड्रामा समझा था, लेकिन वो ड्रामा नहीं था। हकीकतन उसे तभी एहसास हुआ था कि अपनी पिछली रात की भीषण दीवानगी के आलम के कत्ल के बाद अपनी गन तो वो पीछे ही छोड़ आया था। इसी बात से उसे तब इतना विचलित किया था कि अपने पर हुई उस बात की प्रतिक्रिया को छुपाने के लिए उसे जाकर बाथरूम की शरण लेनी पड़ी थी। ओ, वो खुद वकील था, इसलिए जानता था कि गन की वजह से उसके खिलाफ कितना बड़ा परिस्थिति परिस्थिति जन्य केस खड़ा हो सकता था और उस स्थिति से उसे कोई बराबर की शक्तिशाली स्थिति ही निजात दिला सकती थी और वैसी स्थिति तक पहुँचने का एक ज़रिया उसे तब सूझ रहा था। शालिनी माथुर ने कभी जो प्रेम पत्र उसे लिखे थे, वो तब भी उसके पास महफूज थे। वो जानता था वो प्रेम पत्र कितना बड़ा स्कैंडल खड़ा कर सकते थे और शालिनी को ऐसे स्कैंडल का कितना खौफ था। उस बात से उत्साहित होकर उसने वो स्टेटमेंट तैयार की जो स्थापित करती थी कि कत्ल की तूफानी रात को रात एक बजे से अगली साढ़े चार बजे तक साढ़े तीन घंटे विनोद वाली शालिनी माथुर के साथ उसके घर में, उसके बेडरूम में था, जबकि वो शालिनी को इस बात के लिए मनाता रहा था, मनोहार करता रहा था, गिड़गिड़ाकर प्रार्थना करता रहा कि वो अपने पति को उसके खिलाफ कोई फौजदारी का कदम उठाने से रोक ले। हकीकतन ज़ाहिर है कि उसने शालिनी को दो टूक कहा होगा कि या तो वो उस फर्जी स्टेटमेंट को एंडोर्स करे या फिर वो उसके प्रेम पत्रों को पब्लिक प्रॉपर्टी बनाता था और फोटोकॉपियाँ पब्लिक में बांटता था। शालिनी खौफ खा गई। उसने विनोद वाली को ठोस एलीबाई देती फर्जी स्टेटमेंट पर दस्तखत कर दिए। वो स्टेटमेंट जो बाली ने इतनी चतुराई से हासिल कर ली थी, उसने फ़ौरन क्यों ना पेश की? वो उसे रखे क्यों रहा? वो वकील था, उसका लीगल माइंड था, जो कहता था कि उस स्टेटमेंट को किसी स्पेशल मोमेंट पर, किसी खास मौके पर बम की तरह फोड़ने पर उसका ज़्यादा असर होता है। वो उसे हासिल होते ही तुम्हें सौंप देता तो तुम उसे उसके हक में एक आइटम की तरह अपने पास रख लेते, केस तो ना बंद कर देते। लेकिन वही स्टेटमेंट जब ट्रायल के सिरे पर पूरे ड्रामेटिक्स के साथ एकाएक कोर्ट में पेश की जाती तो जज के पास बली को, बाली को बरी कर देने के अलावा और कोई चारा ना होता। तब वो किसी कानूनी एक्शन से हमेशा के लिए आज़ाद होता। कोर्ट से एक बार बरी हो जाने के बाद उसी जुर्म के लिए उस पर दोबारा मुकदमा नहीं चलाया जा सकता था। भले ही अलीबाई वाली स्टेटमेंट पर बाद में कोई सवालिया उंगली उठती।
ठीक। इस बात से बाली बेखबर नहीं था कि शालिनी माथुर उसके डिफेंस का वीक लिंक थी। वो आइंदा कभी किसी तरह का फ़िज़िकल या इमोशनल दबाव महसूस कर सकती थी, जिसके तहत उसकी मंशा सच उगलने की बन सकती थी। वो कोर्ट के कटघरे में खड़ी होकर स्टेटमेंट को झूठा करार दे सकती थी और हकीकत बयान कर सकती थी। यह खतरा विनोद बाली के सिर पर से तभी टल सकता था जबकि शालिनी का मुँह हमेशा के लिए बंद होता। और कुछ नहीं तो उसे तब उस विषय पर शालिनी से दोबारा बात करने की ज़रूरत तो महसूस होने ही लगी। उसे तब मालूम पड़ा कि शालिनी घर छोड़कर कसौली के कॉटेज में शिफ्ट कर गई थी। तो ट्रायल से पहले के इतवार को परिवार से कोई समुचित कहानी करके कसौली के लिए रवाना हो गया। वहाँ उसकी शालिनी से फिर बात हुई। तो जो उसे अंदेशा था वो सच निकला। उसने खुद बताया कि कसौली में मुलाकात पर शालिनी साफ़ बोली कि सच बोलने का मन बना लिया था। प्रेम पत्रों को लेकर कोई स्कैंडल खड़ा होता या ना होता, वो अदालत के कटघरे में खड़ी होकर शपथ ग्रहण करके झूठ नहीं बोलने वाली थी। ऐसा कहते वक्त उस घड़ी उससे एक नादानी, क्या? उसने बाली को यह ना बताया कि जो स्टेटमेंट उसने दवा में आकर साइन की थी, वो उसने साइन करने के बाद तभी वापस चुरा ली थी और नष्ट कर दी थी। विनोद बाली को मालूम होता कि वो स्टेटमेंट उसके हाथ में नहीं थी। अपने बचाव का वो कारगर हथियार उसके कब्जे में नहीं था तो वो शायद उसे शालिनी का कत्ल बेमानी लगने लगा और वो उसकी जान बख्शी कर देता। लेकिन वो तो समझता था कि स्टेटमेंट उसकी ऑफ़िस में बिल्कुल महफूज थी और खाली शालिनी का मुँह हमेशा के लिए बंद करना ही काफ़ी था। लिहाजा उसने करीब पड़ा पीतल का फूल भारी फूलदान उठाया और उसका भीषण वार शालिनी की खोपड़ी पर करके उसकी लीला समाप्त कर दी। ये सब आपको पहले से मालूम था। हाँ फिर भी खामोश रहे। क्या मुलायजा था आपका विनोद बाली से? कोई नहीं। मेरा उससे क्या मुलायजा होता? वो कॉम्प्लेक्स आदमी था, उसकी मॉरल सेंस में नुक्स था। एक तरफ़ उसमें इतना स्वाभिमान था कि दौलत में बीवी के सामने हाथ फैलाना कबूल नहीं था और दूसरी तरफ़ अपनी आर्थिक विफलता की स्थिति में बीस लाख का गबन करता था। एक तरफ़ बीवी का वफादार बनता था, दूसरी तरफ़ एक गैर औरत के प्रेम पत्र सहेज कर रखता था। संभ्रांत फैमिली मैन था, फिर भी कातिल था। ऐसे शख्स से मेरा क्या मुलाजा बनता है? लेकिन विडंबना यह थी कि मुलाजे के दायरे में अकेला वो नहीं आता था, उसकी बीवी भी आती थी, जिसने उसके चले जाने के बाद भी अपने नाबालिग मासूम बच्चों के साथ ज़िंदा रहना था। इस हकीकत से खुद विनोद वाली भी बेखबर नहीं था। जिस रोज जज ने केस को और मुलतवी करने का इनकार कर दिया था और विनोद वाली की मौजूदगी में मेरी उसकी बीवी से मुलाकात हुई थी तो मैंने बीवी को बोला था, मुझे अफसोस है, मैडम, मैं आपके पति को नहीं बचा सकता, अब बहुत हो चुकी है। तब वहाँ मौजूद विनोद बाली ही इकलौता शख्स था जिसे मेरी बात समझ में आई थी। वो समझ गया था कि मैंने इसलिए बोला था कि मैं उसे नहीं बचा सकता था, क्योंकि मैं जानता था वो गुनाहगार था। फिर मेरी जब उससे आखिरी मुलाकात हुई थी तो उसने फिर दरख्वास्त की थी कि मैं राज को राज रखूँ। तब उसके जहन में भी उसके बीवी बच्चों का ही अक्स था, जिन्होंने उसके बाद भी ज़िंदा रहना था। वो तब जानता था, फैसला उसके खिलाफ आने वाला था। वो जानता था कि वो तो मर भी चुका था।
आकाशी एक क्षण ठटका फिर बोला, मैंने उसकी दरख्वास्त कबूल की। मैं उसको ना बचा सका, लेकिन मैंने उसके परिवार के उजले दामन पर दाग लगने से बराबर बचाया। अब विनोद वाली मरूम की विधवा और बच्चे हमेशा याद रखेंगे कि विनोद वाली की जान इसलिए गई क्योंकि उसके साथ इंसाफ ना हुआ। वो मिस कैरेज ऑफ़ जस्टिस का शिकार हुआ, ना कि इसलिए कि वो एक दुर्दांत हत्यारा था। इस संतोष से परिवार को मैं कैसे महरूम कर सकता था? इंस्पेक्टर का सिर समेत सहमति में समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं सुरेंद्र मोहन पाठक की किसी अगली कहानी में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।